Okay then, सो फटा पोस्टर निकला हीरो। कौन सा है ये हीरो चैप्टर, आपको कमेंट में बताना है। देखो चीटिंग नहीं, पता है मुझे कि दो मिनट बाद तो आप लोग देख ही लोगे और पता चल जाएगा, बट उसके पहले जो अभी पॉज करके कमेंट करके बताएगा यार, उसमें मजा आएगा। Yes, the most awaited chapter is the new chapter जो आईसीएआई ने इंट्रोड्यूस किया है न्यू सिलेबस में, and it is none other than ACB ADVANCED CAPITAL BUDGETING। Very very important because specially जिसने एसएफएम दिया है और नहीं क्लियर हो पाया था उसके लिए ये टोटली न्यू है, बाकी लोगों के लिए भी ये टोटली न्यू है एंड इंस्टीट्यूट के लिए भी न्यू है। तो expecting at least ten to fifteen marks, uh, from this chapter. अच्छी तरह से करवाने वाला हूं। All I need is maximum two hours आप लोगों का, बस दो घंटे के अंदर मैं ये चैप्टर को पूरा कंप्लीट कर दूंगा with each and every concept. मतलब एक एक चीज, एक एक जो फॉर्मूला है वो मैं आप लोगों को लिखवाऊंगा। यस, uh, उसको अपन लोग हल्के लेवल पे डिराइव करेंगे। एंड Magic Book में जैसा कि आपको बताया कि मैंने एग्जाम्पल्स भी साथ साथ में दे दिए हैं, वो भी मैं अभी का भी आप लोगों के साथ करवा दूंगा। So just to give you a perspective, ये देखो यहाँ पे जितने भी अपने कॉन्सेप्ट है वो सारे के सारे अपने को करने हैं। So be it the concept relating to net present value, discount rates, standard deviation, coefficient of variation, सब मैं आप लोगों के लिए लाया हूं एक बहुत ही सुपर्ब चीज। मेहनत की हमने, but it was very nice thing that was suggested by one of the student and I thought कि यार चलो इसको इंट्रोड्यूस करना ही चाहिए। एंड this is module के जितने भी इलस्ट्रेशन है उनमें कौन से कॉन्सेप्ट का ये क्वेश्चन है उसका ये एक pdf है। सर कहां से मिलेगा? आपको मिलेगा ये telegram channel पे, जो आपको ये जो ये pdf है। सो telegram channel जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिखेगा, कमेंट पे पिन किया हुआ है, you can get it from there. And, uh, कभी भी अटको तो प्रॉब्लम नहीं है। तो सर क्या हम लोग ये रिवीजन लेक्चर देखेंगे तो ये सारे सम सॉल्व कर पाएंगे? जी हाँ, that's the reason I am making this. जितने भी क्वेश्चन है सब क्वेश्चन का मैंने जहां जहां पे पॉसिबल है नाम भी लिख दिया है, उससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है वो भी लिख दिया है। मेहनत लगा है भाई, लाइक तो बनता है, यस, सब्सक्राइब तो डेफिनेटली बनता है ना। I am sure आप लोग कर ही रहे होंगे because you know the level of revision lectures जो मैं आप लोगों के लिए ला रहा हूं, and I am sure it is helping you a lot. Secondly, अगर आपके पास ये Magic Book नहीं है, then in that case definitely please have it because you know कि how important it is. तो जब मैं करवा रहा हूं आप लोगों को ये चीजें, so you will realise that देखो कॉन्सेप्ट आ गया यहाँ पे, कॉन्सेप्ट से रिलेटेड ही यहाँ पे आप लोग को इमीडिएटली दिख जाएगा एग्जाम्पल। हर जगह पे, हर जगह पे आपको यही चीज मिलने वाली है। कॉन्सेप्ट करवाऊंगा मैं यहाँ पे, जैसे अभी ये प्रोबेबिलिटी का कॉन्सेप्ट हुआ, प्रोबेबिलिटी के कॉन्सेप्ट से related example, and that's what you want. और ये एग्जांपल भी मैंने कहां से पिकअप किया है? Yes, from the ICAI module. जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ना, ये देखो इलस्ट्रेशन है, तो ये वाले सारे इलस्ट्रेशंस यहाँ पे मैंने कवर कर दिए हैं मेरे इसमें। हाँ, कुछ कुछ चीजें मैंने अभी ऐड भी की है, तो उसका भी pdf आप लोग को मेरे telegram channel पे मिल ही जाएगा। All in all, let's prepare ourselves in such a way कि यार कोई भी चीज अपनी तरफ से छूटनी नहीं चाहिए। जैसा मैंने बोला, जितनी बार इस सेशन को सुनोगे उतना आप लोगों के लिए अच्छा होगा। प्लस मैं जब करवाऊंगा आप लोग को तो फॉर्मूलाज लिखवाऊंगा और वो वाले रिटन नोट्स भी आपको चाहिए तो you can let me know in the comments that you need the hand written notes and I will definitely share that with you also on my telegram channel. इसके अलावा अब आपको कौन से टॉपिक्स का रिवीजन चाहिए, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस का भी अगर आपको अलग से रिवीजन चाहिए, as a lot of people are requesting, do let me know in the comments and please share and like with your friends as well, जिनका भी ग्रुप वन है, AFM है, and who wouldn't know about my revision session. So please, uh, do need your support in that regards. चलो भाई, शुभ काम में देरी किस बात की, let the game begin start करते हैं एंड एंड तक बने रहना। टाइम स्टैम्प्स भी मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर कर दूंगा, सो आपको कोई स्पेसिफिक टॉपिक पे जाना है वो भी आप कर सकते हो। और ओवरऑल सुनना, एक टाइम डेडिकेट कर देना। से फॉर एग्जांपल आपको लग रहा है कि सर मेरे पास अभी हाफ एन आवर ही है, no problem, half an hour mobile और बाकी सब चीजें बंद। अगर मोबाइल पे देख रहे हैं तो बाकी जो भी आप लोग के नोटिफिकेशंस है उसको ऑफ कर दो। Just focus on that half an hour, book pen लेके बैठो, लिखते जाओ, साथ साथ में करते जाओ। That is how productively you will have to do. और वो करने के लिए ना अपने कंफर्ट जोन को तोड़ना पड़ेगा, क्योंकि आदत क्या है अपने को कि साथ साथ में सब चीजें चल रही है कि भाई मेरा फोन भी चल रहा है, मम्मी पापा से बीच में बातें भी कर रहा हूं मैं, दस चीजें साथ में हो रही है। ऐफे कैफे चलेगा दीदी, नहीं चलेगा, राइट? दो टू आवर्स है आपके पास, आप डेफिनेटली स्पीड पे ही सुनते होगे 1.5 की। So whatever time you have, dedicatedly तन मन धन से करना, and I am sure this is going to be very helpful. Decision tree है, उसका भी मैंने uh, सम करवाने वाला हूं तुम लोग को, एक क्लासिक सम है मॉड्यूल का, वो ही मैंने मास्टर uh, सम के थ्रू ले लिया है Magic book में। So all in all, let's have a great time, let's enjoy this new chapter and मजा आ जाएगा। चलो फिर let's get started with advanced capital budgeting decisions.
And yes, one more thing, I am planning for a one day marathon in your city में भी। सो आप अपना सिटी भी नीचे मेंशन कर सकते हैं so that I come to know and we may catch up soon. चलो भाई स्टार्ट करते हैं ये सेशन को। सो गाइज यहाँ पे CAPITAL BUDGETING में काफी सारे कॉन्सेप्ट्स हैं जो अपने को करने हैं। And let me tell you, after this session you will become a champion at least in all the concepts. जैसे कि यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा है net present value, inflation, CAPITAL BUDGETING adjustments, discount rate होता है ना, इसमें रियल रेट, नॉमिनल रेट, फिर बाद में, अ, टेक्निक्स ऑफ रिस्क एनालिसिस में प्रोबेबिलिटी एनालिसिस है, Variance है, standard deviation, coefficient of variation, certainty equivalence, sensitivity analysis, scenario analysis, risk adjusted discount rate, everything. जी हाँ, everything in terms of formula. और जैसा कि आप लोगों को मेरा टेक्निक पता होगा, I will take help of an example and that is how we will connect. तो चलो आओ, without wasting any time we should start. सबसे पहले एक छोटा सा, अ, थियोरी है, you can just, uh, go through this, ठीक है। अब स्टार्ट कर रहे हैं अपन लोग इस पॉजिटिव चैप्टर को। यार कमेंट पे जय श्री राम लिखना तो बनता है, पब्लिक क्या बोलता है। चलो, so now let's start with CAPITAL BUDGETING. Now what exactly is CAPITAL BUDGETING? So ध्यान से समझने की कोशिश करना that whenever आप कोई प्रोजेक्ट, अ, में इन्वेस्ट करने वाले हो एंड उस प्रोजेक्ट का जो कैश इनफ्लोज है, यानी जो पैसा मिलने वाला है, that occurs over a period of time, तब आप यूज करते हो concept of net present value. क्यों? क्योंकि मैं पैसा तो आज का आज ही लगा दूँगा। तो से फॉर एग्जांपल मेरे को एक मशीनरी खरीदनी है, मेरे को एक, अ, कंस्ट्रक्शन करना है किसी बिल्डिंग का, तो मेरा जो इन्वेस्टमेंट है, कैश आउटफ्लो जिसको बोलते हैं, वो आज का आज ही लग जाएगा। पर मुझे जो पैसा मिलने वाला है over a period of time, वो जो मुझे मिलेगा आज की तारीख में उसका वैल्यू क्या होगा, that I should know. Only on that decision मैं ले पाऊँगा कि भाई बराबर चल रहा है, whether I am making a positive cash inflow और नॉट. फॉर एग्जाम्पल, सबसे चीज अच्छी चीज मैं आप लोग को यहाँ पे बता सकता हूँ that suppose आपने आज 10 लाख रुपए का मशीनरी लिया। अब ये 10 लाख रुपए का मशीनरी है तो पैसा तो आज ही चलेगा, 5 साल तक ये मशीनरी चलेगा। बट 5 साल में अगर मैं आपको बोलता हूँ कि इस मशीन से मेरे को हर साल दो-दो लाख रुपए मिलेंगे या तीन-तीन लाख रुपए मिलेंगे, तो 5 साल में 15 लाख मिलेंगे। अब 5 साल के बाद भी अगर मेरे को टोटल 15 लाख ही मिल रहा है, जिसमें से फिफ्थ ईयर में मुझे 3 लाख रुपए मिलने वाले हैं, then in that case real terms में तो मैंने पैसा कमाया ही नहीं। जी हाँ, एंड वही अपने को नेट प्रेजेंट वैल्यू बताता है कि बॉस आज की तारीख में रियल टर्म्स में आप कितना पैसा कमा रहे हो। देखो जो 100 रुपए का नोट है ना, आज आपको जो उसका वैल्यू है वही आपके पेरेंट्स को जब वो आपके एज के थे, which is से 20 इयर्स बैक, उनको 100 रुपए का क्या वैल्यू था, आपको भी पता है, मुझे भी पता है।
और उससे भी पीछे जाओ, जो आपके ग्रैंड पेरेंट्स है वो जब आपके एज के थे तो उनके लिए सौ रुपए का क्या वैल्यू था, अगेन we know. सो अपने लिए आज सौ रुपए का हार्डली कुछ वैल्यू है, बट आज से बीस साल पहले अपने पेरेंट्स के लिए सौ रुपए मतलब पंद्रह दिन तक यार उनका गुजारा हो सकता था। अपना तो आज सौ रुपए एक दिन में यूज हो जाएगा, और वही अपने ग्रैंड पेरेंट्स को पूछोगे तो बोलेंगे सौ रुपए, तो आज से चालीस पचास साल पहले वो बोलेंगे सौ रुपए में तो हमारा एक दो महीना आराम से निकल सकता है। So what is happening is, अगर वो पैसा है then in that case उसका value over a period of time change हो रहा है, and that is what is to be understood in capital budgeting, because मेरे को ये जो पैसा आज से तीन साल बाद पांच साल बाद मिलने वाला है उसका वैल्यू आज के टर्म्स में क्या है, प्रेजेंट के टर्म्स में क्या है, उसके बेसिस पे मैं मेरा डिसीजन ले पाऊंगा। सो, आज मुझे अगर कोई तीन लाख रुपए दे और आज से पांच साल बाद मुझे कोई तीन लाख रुपए दे, क्या वो सेम है क्या? The answer is no. तो आज से पांच साल बाद अगर मुझे वो तीन लाख रुपए मिलने वाले हैं ना, तो उसकी वैल्यू शायद आज के टर्म्स में एक लाख रुपए ही है। And that is what we are going to understand in net present value terms in capital budgeting. के CAPITAL BUDGETING में खर्चा आज ही हो गया, पर जो पैसा मेरे को over a period of time मिलने वाला है वो over a period of time का पैसा आज के टर्म्स में, प्रेजेंट वैल्यू टर्म्स में मैं देखूंगा कि कितना है, एंड मेरा कैश आउटफ्लो उसमें से माइनस करूंगा, giving me the concept of net present value. And obviously अगर ये नेट प्रेजेंट वैल्यू पॉजिटिव रहा तो I will accept the project, else I will reject the project. So present value of cash inflow obviously आप लोग इंटर में पढ़ चुके हैं, बट फिर भी मेरी एक आदत है, मैं बेसिक से थोड़ा किक स्टार्ट करता हूं, फिर आप अपन, इसको लेवल अच्छे लेवल पे लेते जाएंगे। अब जब मैं बोल रहा हूं कि यार कितना पैसा मिलने वाला है, तो over a period of time मेरे को हर साल तीन लाख रुपया, किसी साल पांच लाख, किसी साल सात लाख रुपए मिलेगा, तो वो क्या है? वो है मेरा cash inflow, real cash inflow. तो सर वो कैसे कैलकुलेट होता है? तो उसके लिए ये रहा मेरा फॉर्मेट। सबसे पहले मैंने अगर से फॉर एग्जांपल मैं ये रिमोट बनाने के बिजनेस में हूं, तो अब अगर मैं ये रिमोट बना रहा हूं तो ऑब्वियसली रिमोट बेचूंगा, बराबर है, बहुत सारे यूनिट्स ऑफ रिमोट बेचूंगा, तो उस, वो मेरा रेवेन्यू आ गया। इस रेवेन्यू में से ये रिमोट बनाने के लिए जो मेरा खर्चा हुआ है, रॉ मटेरियल का जो वेरिएबल कॉस्ट है वो माइनस हो जाएगा, तो मेरे पास बचेगा कंट्रीब्यूशन, जिसमें से मेरा फिक्स्ड कॉस्ट माइनस हो जाएगा, मेरे पास आ जाएगा earning before depreciation and tax. इसमें से अगर मैंने कोई मशीनरी है, ऑब्वियसली मशीनरी खरीदी होगी तभी जाके मैं इतना अच्छा, अ, रिमोट बना पाऊंगा, तो वो जो मशीनरी है उसका डेप्रिसिएशन लेस किया, मुझे आ गया अर्निंग बिफोर टैक्स, इसमें से टैक्स लेस किया and I will get the earnings after tax, and I will get the earnings after tax. अब सर ये अर्निंग्स आफ्टर टैक्स में आपने डेप्रिसिएशन क्यों ऐड किया है? For a simple reason, because ध्यान में रखना मेरे को यहाँ पे कैश इनफ्लोज चाहिए। बेटा क्या चाहिए? Cash inflows. अब अगर आप लोग नोट करोगे तो डेप्रिसिएशन तो एक नॉन कैश एक्सपेंस है, तो सर ऐसा क्यों किया आपने, पहले लेस किया फिर बाद में यहाँ पे ऐड किया? For a simple reason, because depreciation की वजह से मुझे टैक्स बेनिफिट मिल जाएगा।
जैसे ही वो टैक्स बेनिफिट यहाँ पे मिल गया, मैं ये डेप्रिसिएशन को एड बैक कर दूंगा, because ये कोई मेरा रियल कैश एक्सपेंस नहीं है। I hope ये एक बेसिक आइडिया आप लोगों को होगा। सो यहाँ पे जैसे ही मुझे ये डेप्रिसिएशन का टैक्स बेनिफिट मिलता है, what I will do is I will then add it back. कैसे डेप्रिसिएशन का टैक्स बेनिफिट मिलता है? Because depreciation को मैं डेबिट कर सकता हूं, डेबिट करने की वजह से मेरा एक्सपेंस बढ़ गया, नेट प्रॉफिट कम, नेट प्रॉफिट कम तो उतना कम मैं टैक्स भरूंगा। तो चलो भाई टैक्स डिपार्टमेंट तो बोलता है भाई डेप्रिसिएशन उनके लिए अलाउेबल एक्सपेंस है तो उतना कम टैक्स भर दिया। अब क्या ये मेरा रियल, अ, कैश एक्सपेंस है क्या? नहीं सर, ये तो नॉन कैश एक्सपेंस है। चलो एडेड बैक, जिससे मुझे रियल में कैश इनफ्लोज मेरा कितना हुआ है वो पता चल जाएगा। और इसी को अगर कैलकुलेट करने के लिए कोई शॉर्टकट तरीका चाहिए तो आपको earning before depreciation and tax दिया है, आप अपना टैक्स का जो फिगर है वो माइनस कर दो एंड ऐड कर दो टैक्स सेविंग्स ऑन डेप्रिसिएशन। भाई इफेक्टिवली यहाँ पे हो क्या रहा है, वही तो हो रहा है। यहाँ पे मैं कर रहा हूं पहले डेप्रिसिएशन, मैंने टैक्स का बेनिफिट ले लिया और फिर बाद में मैं एड बैक कर रहा हूं depreciation. So effectively what I am doing is I am taking the benefit of tax savings on depreciation. So effectively अगर मैंने 10 रुपए का डेप्रिसिएशन डेबिट किया है, then in that case into tax percentage 3 rupees का मेरे को टैक्स सेविंग हो जाएगा, which I can directly add here. Are we clear everybody? So calculation of cash inflow, calculation of cash inflow using tax savings on depreciation. Either ways आप कैश इनफ्लो कैलकुलेट कर सकते हैं, उसको आपको डिस्काउंट रेट से मल्टीप्लाई करना है and we will get the present value of cash inflow minus present value of cash outflow करते हैं अपन लोग, NPV मिल जाएगा। I think ये अपना इंटर का पार्ट हो गया है। अब यहां से मेरा रियल गेम चालू होता है and that is the CA finale. So आ जाओ, impact of inflation on capital budgeting decision. सबसे पहले आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा revenue without inflation, cost without inflation, और आपको साथ में इन्फ्लेशन का परसेंटेज दिया जाएगा। मेरे को आप लोग एक बात बताओ कि कोई भी बिजनेस है जिसको पता है कि भाई इन्फ्लेशन रेट आगे क्या होने वाला है, रेवेन्यूज का भी कॉस्ट का भी, क्या वो इनकॉर्पोरेट करेगा कि नहीं अपने, अ, फाइनेंशियल स्ट्रक्चर में? The answer is yes. तो यहां पे भी जैसे ही आपको अगर रेवेन्यू विदाउट इन्फ्लेशन दिया है, your job is to convert it into with inflation by multiplying it with the inflation rate. मैं यहां पे आप लोगों को एक एग्जांपल दे देता हूं। तो उसके पहले भाई मैं तुम लोग को एक एक चीज जो यहाँ पे पढ़ा रहा हूं ना उसको बाय डिफॉल्ट लिखवाते भी जाऊंगा। तो अभी तक मैंने क्या करा है, अभी मैंने आप लोगों को करवाया नेट प्रेजेंट वैल्यू। फटाफट अगर मेरे को कोई बोलना चाहेगा कि नेट प्रेजेंट वैल्यू क्या होता है तो वो क्या बोलेगा, वो बोलेगा sir present value of cash inflow minus present value of cash outflow is equal to NPV. मैं उसको पूछेगा भाई मुझे बता जरा present value of cash inflow क्या होता है, तो अगर उसको present value of cash inflow find out करना है तो वो मेरे को इमीडिएटली क्या बोलेगा, सर सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करो, सर आपको मिल जाएगा कंट्रीब्यूशन, सर इसमें से फिक्स्ड कॉस्ट माइनस करो, सर आपको मिल जाएगा Earning before depreciation and taxes, sir इसमें से डेप्रिसिएशन माइनस करो, आपको मिल जाएगा earning before taxes. Sir less tax add, sir less tax कर दो तो आपको प्रॉफिट आफ्टर टैक्स मिल गया। इसमें मैं एड बैक कर देता हूं depreciation, I will get the net cash inflow guys, I will get the cash inflows. Are we clear everybody? Correct sir, correct. इसको ही कैलकुलेट करने का मेरे पास दूसरा तरीका भी है, वो है शॉर्टकट तरीका कि भाई earning before depreciation and taxes less tax कर दूंगा मैं, एंड then ये जो मेरा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ रहा है इसमें मैं ऐड कर दूंगा tax savings on depreciation. In case कुछ अधूरा इंफॉर्मेशन है तो ये वाला शॉर्टकट मेथड भी मैं यूज कर सकता हूं। जो भी मेरा कैश इनफ्लो आया है उसको मैं डिस्काउंटिंग फैक्टर से करूंगा। तो फर्स्ट ईयर का कैश इनफ्लो फर्स्ट ईयर के डिस्काउंटिंग फैक्टर से, सेकंड ईयर का कैश इनफ्लो सेकंड ईयर के डिस्काउंटिंग फैक्टर से, इससे मुझे मिल जाएगा present value of cash inflow which from which I will reduce the present value of cash in outflow and मुझे मिल जाएगा NPV, which was my first concept. Second concept में मैं फटाफट इमीडिएटली आ रहा हूं, एंड that is के भाई अगर इन्फ्लेशन हुआ देन इन दैट केस उसका एडजस्टमेंट कैसे करना है, तो ध्यान से सुनना। तो दो तरह के यहाँ पे मेरे पास चीजें होगी जिसके ऊपर इन्फ्लेशन लागू होगा, एक होगा रेवेन्यू और दूसरा होगा कॉस्ट। एक होगा रेवेन्यू, दूसरा होगा कॉस्ट। ये जो मेरा रेवेन्यू है, तो से फॉर एग्जांपल ईयर वन का रेवेन्यू है रुपीज हंड्रेड, ठीक है। अब रेवेन्यू से फॉर एग्जांपल इंक्रीज हो रहा है मेरा नाइन परसेंट से, ठीक है, फर्स्ट ईयर में। सेकेंड ईयर में मेरे को बोला कि it is going to increase by से एट परसेंट। तो अब जब मैं ईयर वन का, ईयर वन का जब मैं रेवेन्यू कैलकुलेट करता हूं तो it will be hundred plus nine percent equal to hundred and nine, बराबर है। बट जब मैं ईयर टू का कैलकुलेट करता हूं तो ऑब्वियसली ये जो हंड्रेड एंड नाइन है इसके ऊपर और एट परसेंट एप्लीकेबल हो जाएगा। क्यों सर? क्योंकि देखो same is going to be with the cost as well. तो यहां पे से फॉर एग्जांपल मैं अगर कॉस्ट uh, बोल रहा हूं एटी रुपीज का मेरा कॉस्ट है सर, इन्फ्लेशन लगने वाला है नाइन परसेंट, फिर इन्फ्लेशन लगने वाला है कॉस्ट के ऊपर से सेवन परसेंट। तो अगर ऐसा सिनेरियो है तो एटी का मेरा ये रॉ मटेरियल था, next year can I से एटी प्लस नाइन परसेंट तो एटी सेवन पॉइंट टू हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल एटी वन, एटी का नाइन परसेंट कितना होता है भाई, आठ रुपया ले लो ना, टेन परसेंट, सो उतना मेरा ऐड हो जाएगा कॉस्ट में। फिर दो साल बाद कहना इसे सेकेंड ईयर का मेरे को दिया हुआ है इन्फ्लेशन रेट, तो मैं सीधा 80 इंटू सेकेंड ईयर का इन्फ्लेशन रेट नहीं करूंगा, पहले मेरे को 80 इंटू फर्स्ट ईयर का इन्फ्लेशन रेट करना पड़ेगा, तो मुझे फर्स्ट ईयर का कॉस्ट पता चलेगा, उसके ऊपर मैं अप्लाई करूंगा सेकेंड ईयर का इन्फ्लेशन रेट। अभी अंडरस्टैंडिंग गाइस? तो इसके लिए यहां पे देखो क्या बोला है, revenue into one plus inflation rate, and यहां पे भी one plus inflation rate raised to N, raised to N, जितने भी मंथ्स के लिए वो चलते रहेगा, that is what we will have to add it.
तो ध्यान रखने का कि भाई जब भी, भी इन्फ्लेशन रेट अगर अपने को दिया हुआ है तो क्या करना है अपने को, रेवेन्यू और कॉस्ट के ऊपर अगर इन्फ्लेशन दिया है तो apply the inflation rate. So say for example revenue है, then you have to multiply revenue with the 1 plus inflation rate. ये फर्स्ट ईयर का हुआ, बट जब मेरे को 2 साल का रेवेन्यू दिया हुआ है तो मेरे को क्या करना है, रेवेन्यू ऑफ सेकेंड ईयर ये will be 1 plus inflation of first year पहले अप्लाई करना है, फिर 1 प्लस इन्फ्लेशन अप्लाई करना है सेकेंड ईयर के ऊपर, ठीक है। फिर ये अप्लाई करना है 1 प्लस इन्फ्लेशन सेकेंड ईयर के ऊपर। Are you clear everybody? ठीक है, सेम टू सेम लॉजिक आपका कॉस्ट्स के ऊपर भी अप्लाई हो जाएगा। So if revenue is say rupees 10 lakhs, rupees 8 lakhs, year 1, year 2, और आपको साथ में क्वेश्चन देगा इन्फ्लेशन, सर कितना इन्फ्लेशन है यहाँ पे, sir, uh, 10%, sir 8%। So your revenue inflation adjusted will be, your revenue inflation adjusted will be first case में 10 lakhs into 1.1 equal to 11 lakhs. Second case में 8 into 1.1 into 1.08. So ये देखो कितना हो जाता है, 8 into 1.1 into 1.08 and this is 9.504. I hope समझ में हो गया, आ गया होगा आपको। अब जैसे जैसे इयर्स बढ़ते जाएँगे वैसे वैसे आपको ऐड करते जाना है, सेम लॉजिक कॉन्सेप्ट अप्लाई हो जाएगा मेरे कॉस्ट के लिए भी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है मेरा नॉमिनल रेट का एंड रियल रेट का। मैं आपको बताऊँ, नॉमिनल रेट और रियल रेट को जो डिवाइड करता है वो है इन्फ्लेशन। जी हाँ, ठीक है ना, दोनों बहुत एक दूसरे से प्यार करते थे, बट फिर इन दोनों के बीच में आ गया इन्फ्लेशन। वाह, और फिर बाद में नॉमिनल रेट ने बोला वाह रे वाह, यही तेरी दोस्ती, यही तेरा प्यार अपन दोनों के बीच में आ गई इन्फ्लेशन की दीवार। सॉरी सर, रिवीजन के टाइम पे ऐसा टाइम पास करते हो, वेरी बैड। अब देखो, so nominal is nominal cash flows होता है, नॉमिनल डिस्काउंट रेट होता है। पहले नॉमिनल का मतलब समझ लो। नॉमिनल का मतलब है anything which is including inflation. So यहाँ पे जब भी आपको वर्ड नॉमिनल दिया है, you should know that it includes, hello, it includes the inflation factor. And अगर आपको कभी भी रियल दिया है, then in that case it excludes inflation factor, it excludes inflation factor. तो basically nominal is real plus inflation, it is real plus inflation. So ये एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो अपने को पता होना चाहिए।
तो ये देखो यहाँ पे जब मेरा कॉन्सेप्ट है, थर्ड कॉन्सेप्ट है, देखो पहला कॉन्सेप्ट था NPV, सेकंड कॉन्सेप्ट था इन्फ्लेशन, थर्ड कॉन्सेप्ट है real and nominal. Real and nominal याद रखने का भाई, एक is without inflation and the other is with inflation. Nominal is always with inflation. अब नॉमिनल कैश फ्लोज होता है, रियल कैश फ्लोज होता है, और दूसरा नॉमिनल डिस्काउंटिंग फैक्टर होता है एंड रियल डिस्काउंटिंग फैक्टर होता है। तो अब मेरे को अगर इसको स्प्लिट करना है तो मैं बोलूँगा कि भाई देखो, जब रियल कैश फ्लो दिया होगा क्वेश्चन में, so you have to calculate by using real discounting factor, and अगर आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है nominal cash flows, then guys you have to use the nominal discounting factor. तो सर ये कैसे कैलकुलेट करते हैं, चलो आओ मैं आपको बताता हूँ। सो, जैसा मैंने आपको बोला that nominal includes the inflation, so we will write here nominal cash flows. Hello, nominal cash flows includes inflation. So अपन बोलेंगे nominal cash flows is equal to real cash flows into 1 plus inflation rate, 1 plus inflation rate. So cash flows दिया है आपको रियल टर्म्स में 10,000, इन्फ्लेशन रेट दिया है 10%, so 10,000 into 1.1 is equal to 11,000 will become your nominal cash flows. And समझो उल्टा है, आपको रियल कैश फ्लोज फाइंड करना है और क्वेश्चन में नॉमिनल कैश फ्लोज दिया हुआ है, मतलब it is including inflation. So आप क्या कर दोगे, नॉमिनल कैश फ्लोज में डिवाइड कर दोगे 1 प्लस इन्फ्लेशन रेट, आप डिवाइड कर दोगे 1 plus inflation rate. Are you clear everybody? So क्या अपन लोग ये कर पाएँगे 100%? और अभी मैं एक एग्जांपल भी लेने वाला हूँ अपने ही Magic book का, सो उससे आपको और क्लियर हो जाएगा। कहानी को और मैं आगे बढ़ाता हूँ। सो यहाँ पे I will write down that अगर मेरे को डिस्काउंटिंग फैक्टर फाइंड आउट करना है, सो वो कैसे करूँगा। So 1 plus nominal discounting factor is equal to 1 plus real discounting factor into 1 plus inflation rate, into 1 plus inflation rate. अब अगर मैं देखता हूँ कि भाई मेरा नॉमिनल डिस्काउंटिंग फैक्टर मेरे को कैलकुलेट करना है तो मैं कैसे कैलकुलेट कर पाऊँगा, एंड इसी से मुझे real discounting factor rate calculate करना है, वो भी मैं कर सकता हूँ। So I will say therefore, देखो अगेन डिस्काउंटिंग फैक्टर है, सी कंपाउंडिंग इफेक्ट दोगे आप तो ही आपको एग्जैक्ट एक्यूरेट आंसर आएगा, अदरवाइज इसके लिए अपन लोग ने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया है। सो सपोज 10% का डिस्काउंटिंग फैक्टर है रियल एंड 5% का इन्फ्लेशन रेट है, तो it will be 1.1 into 1.05। उससे आपको रियल, अ, बोलते हैं ना, रियल वर्ड नहीं यूज करना चाहिए, बट नॉमिनल डिस्काउंटिंग फैक्टर मिलेगा। So here it will be nominal discounting factor is equal to, now we know 1 plus real discounting factor into 1 plus inflation rate का इन्फ्लेशन का डिस्काउंटिंग फैक्टर, इन्फ्लेशन रेट ही लिखेंगे अपन, एंड माइनस वन। ये वाला जो इधर प्लस वन था वो इधर आके माइनस वन बन गया, and that is how my whole formula is complete. And then अगर मेरे को यहाँ पे ही रियल डिस्काउंटिंग फैक्टर कैलकुलेट करना है तो मैं कर सकता हूँ क्या? The answer is yes. Real discounting factor will be 1 plus nominal discounting factor public upon 1 plus inflation rate and all of this minus 1 and all of this minus 1. Hey, समझी गुरु, are we clear everybody? अब आ जाओ अपने बुक के ऊपर। बुक के ऊपर अभी आप जाओगे तो सब समझ आएगा। देखो, nominal cash flows is inclusive of inflation, real cash flows is exclusive of inflation. So nominal cash flow into 1 plus inflation rate, real cash flow, nominal cash flow in, upon 1 plus inflation rate. फिर 1 plus nominal discounting rate is equal to 1 plus real discount rate, 1 plus inflation rate. So nominal discounting rate हो जाएगा आपका 1 plus RDR into 1 plus inflation rate minus 1, जैसा कि अपन लोग ने यहाँ पे किया था, माइनस 1 इधर आ जाएगा। And in case of real discount rate, ये इधर थोड़ा टाइपिंग में देख लेना भाई, चाइना वाले बीच में घुस गए, कोविड आ गया। So 1 plus nominal rate, 1 plus nominal rate upon 1 plus inflation rate minus 1. Are we clear everybody? Yes sir. अब आ जाते हैं अपन लोग यहाँ पे एक छोटे से एग्जांपल पे। सो एग्जांपल पे देखेंगे अपन लोग तो देखो ईयर है मेरे पास 0 1 2 3, ठीक है। फर्स्ट ईयर में नेगेटिव है 30 40 30. The above cash flows have been made at expected prices after recognizing inflation. इसका मतलब ये कौन से कैश फ्लोज हुए? इमीडिएटली अब आपके दिमाग की बत्ती जलेगी और आप बोलोगे सर ये हुए nominal cash flows. Very good. The firm's cost of capital is 10%, expected annual rate is inflation rate is 15%. अब दोनों अलग-अलग दिया है, मतलब कि ये वाला, ये वाला क्या हुआ? Can I से ये वाला हुआ मेरा 10%. बोलो क्या हुआ मेरा? Can I say yes, this is real discounting factor. अब एक कैश फ्लोज नॉमिनल, एक डिस्काउंटिंग रेट रियल, बहुत ना इंसाफी है अपने को। तो सर ने क्लियरली बोला है, क्या बोला है क्लियरली कि बॉस रियल कैश फ्लो के साथ रियल डिस्काउंटिंग फैक्टर या नॉमिनल कैश फ्लो के साथ नॉमिनल डिस्काउंटिंग फैक्टर। तो अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा तो सर नॉमिनल कैश फ्लो से नॉमिनल डिस्काउंटिंग फैक्टर करूँ या फिर रियल डिस्काउंटिंग फैक्टर के लिए रियल कैश फ्लोज करूँ? The choice is yours. Answer दोनों में टोटल सेम ही आएगा। आपको जो करना है आप कर सकते हो। मैंने यहाँ पे आप लोगों को दोनों हिसाब से, अ, सजेशन आई मीन सॉल्व करके दिया है। तो से फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे को यहाँ पे नॉमिनल कैश फ्लोज दिया हुआ है और मेरे को रियल कैश फ्लोज के जगह पे नॉमिनल कैश फ्लोज चाहिए तो मैं क्या कैलकुलेट कर सकता हूं? The answer is yes. कैसे कैलकुलेट करूंगा मैं नॉमिनल कैश फ्लोज को? तो यहाँ पे डिस्काउंटिंग फैक्टर को तो अपने को पता है that it is one plus real discounting factor, तो 1.1 बराबर है 10%, यहाँ पे 5%, तो into one point zero five the whole minus one. जब आप कैलकुलेटर पे इसको कैलकुलेट करोगे तो it will be 1.1 into 1.05, ये आ गया आपका 1.155 माइनस 1, तो ये आपको मिल जाएगा 15.5%। ये देखो, ये रहा 1.1 into 1.05 minus 1 is 0.155 and that is nothing but 15.5%. अब आपका जो डिस्काउंटिंग रेट है वो आ गया 15.5% के हिसाब से। आपका जो कैश फ्लोज है वो वैसे भी नॉमिनल कैश फ्लोज था, अब आपका ये डिस्काउंटिंग फैक्टर भी नॉमिनल डिस्काउंटिंग फैक्टर हो गया है। आपको मिल जाएगा नेट Present वैल्यू, आपको मिल जाएगा नेट Present वैल्यू। अब ये मैंने क्या किया, नॉमिनल कैश फ्लोज था, जो रियल डिस्काउंटिंग फैक्टर था उसको नॉमिनल डिस्काउंटिंग फैक्टर में कन्वर्ट किया। एंड can I से मैं वाइस वर्सा भी कर सकता हूं। अब अगर मेरे को रियल डिस्काउंटिंग फैक्टर दिया है तो मैं उसको नॉमिनल कैश फ्लोज में भी कन्वर्ट कर सकता हूं। आओ करते हैं। सो यहाँ पे देखो कैश फ्लोज क्या दिया हुआ है, नॉमिनल कैश फ्लोज देखो क्या दिया हुआ है, फर्स्ट ईयर का सिर्फ और दिया हुआ है 30। तो अब यहाँ पे अगर मेरे को कन्वर्ट करना है तो मैंने क्या बोला हुआ है आपको, भाई कैश फ्लोज में कैसे कन्वर्ट करूंगा। सो ये रहा, हाँ ये रहा। सो रियल कैश फ्लोज मेरे को चाहिए nominal cash flows, nominal cash flows upon 1 plus inflation rate. So 30 divide by 1.05, so 30 divide by 1.05 जब आप करेंगे तो आ जाएगा आपको 28.57। इसको जब मैं रियल डिस्काउंटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करता हूं तो 10% का फर्स्ट ईयर का डिस्काउंटिंग फैक्टर आता है 0.909 इंटू 0.909 जब मैं करता हूं मेरे को आ जाता है 25.98, मेरे को आ जाता है 25.98। हे समझे गुरु एवरीबॉडी। फिर बाद में आ जाते हैं अपन लोग सेकंड के ऊपर, फिर बाद में आ जाते हैं अपन लोग सेकंड वाले के ऊपर, सेम चीज। सो 40 फिर वापस से अपने को डिवाइड करना है इन्फ्लेशन रेट के साथ and we will get our answers. देखो ये अगर मैं, अ, 40 वाला करता हूं तो फिर कैसे करेंगे अपन लोग इसको, तो देखो 40 divide by 1.05 but raise to 2, ये सेकेंड ईयर का है, बराबर है। और फिर इसको मल्टीप्लाई कर देंगे अपन लोग 0.826 के साथ, because, uh, 1 divide by 1.10 तो दो बार अगर मैं करता हूं डिस्काउंट तो 0.826, तो 40 divide by 1.05 raise to 2, तो 1 divide by 1.05 equal to equal to करो तो ये आ जाएगा आपका 40 into 0.907 into 0.826 करो, सो आपको मिल जाएगा जी हाँ answer 29.96। So in short अपना ये सम भी हो गया, अपने को क्लैरिटी भी आ गया that nominal discounting factor rate and real discounting factor rate एक दूसरे से कैसे कन्वर्ट करना है by using the appropriate formula. So तीन चीजें अपनी हो चुकी है। कौन सी तीन चीजें? सबसे पहले NPV, दूसरा इन्फ्लेशन से रेवेन्यू और कॉस्ट को एडजस्ट करना है, तीसरा नॉमिनल रेट डिस्काउंटिंग रेट, तो nominal cash flow discount, real cash flows and nominal discounting factor and real discounting factor with this sum. अब ये सम जब आप सॉल्व करोगे you will get the same answer in, in either of the situations and then you can take your decision accordingly. Sir exam में कौन सा करना है? सर अगर समझो नॉमिनल कैश फ्लोज दिया और डिस्काउंटिंग फैक्टर रियल दिया है तो आप दोनों में से कोई भी एक करके आएंगे, आपको फुल मार्क्स मिलेगा। जो एग्जामिनर है उसके सजेस्टेड में उसको अल्टरनेट सोल्यूशन दिया होगा, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सो, इसी के साथ मेरा फर्स्ट फेज खत्म हो गया। अब मैं चलने वाला हूं मेरे सेकंड फेज के ऊपर, which basically speaks of the techniques of risk analysis. तो चलो आओ, शुभ काम में देरी किस बात की, let's start with this. So guys, अब आ रहे हैं अपन लोग techniques of risk analysis and इसमें तीन तरह के टेक्निक्स है, statistical technique, conventional technique and other techniques. So ये टोटली आप लोगों के लिए नया होगा and let me tell you कि इसका जो फर्स्ट पार्ट है, स्पेशली the statistical technique, उसका कनेक्शन है पोर्टफोलियो मैनेजमेंट के साथ। सो, अगर आपको टाइम मिले तो प्लीज पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का जो मेरा रिवीजन लेक्चर है वन एंड हाफ आवर का, प्लीज उसको प्रॉपरली देख लेना। पूरा पोर्टफोलियो आपके दिमाग में एकदम structurally with all formula set हो जाएगा। I am sure आप लोग ने देख लिया होगा एंड बाकी सारे चैप्टर्स के भी देख रहे होगे एटलीस्ट दो तीन बार एग्जाम के पहले एंड अब की बार 80 पार। चलो, सो स्टैटिस्टिकल टेक्निक में मेरा सबसे पहला मेथड है Probability Technique. क्या याद है आप लोग को कि अपन लोग एक्सपेक्टेड रिटर्न कैलकुलेट करते थे पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में, उससे कनेक्टेड है। दूसरा Variance एंड Standard Deviation, तो रिटर्न के बाद अपन लोग रिस्क के ऊपर गए थे, उसके कनेक्टेड है। And then Coefficient of Variation. तो ये तीन चीज अभी अपने को स्टैटिस्टिकल टेक्निक में पढ़नी है and the first one of them is the Probability Technique. So if you remember, return in portfolio management was divided into two parts. एक बेस्ड ऑन पास्ट होता था, उसको अपन लोग बोलते थे एवरेज रिटर्न, और दूसरा होता था बेस्ड ऑन फ्यूचर, जिसको अपन लोग बोलते थे एक्सपेक्टेड रिटर्न। तो याद है अपने को एक एक्सपेक्टेशन दिया होता कि भाई गुड इकोनॉमी हुआ तो इतना रिटर्न आएगा, बैड इकोनॉमी हुआ तो इतना रिटर्न आएगा, वर्स्ट इकोनॉमी हुआ तो इतना रिटर्न आएगा। गुड रिटर्न का प्रोबेबिलिटी, बैड रिटर्न का प्रोबेबिलिटी, वर्स्ट इकोनॉमी का प्रोबेबिलिटी, जिससे अपने को पता चलता था एक expected probability of return, expected return. बस एग्जैक्टली यहां पे भी वही है, आप लोगों को दिया जाएगा कैश इनफ्लोज, बट वो कैश इनफ्लोज के साथ एसोसिएटेड होगा probability and that will give us expected cash inflow. Are you understanding guys? So ये देखो, सबसे पहला स्टेप जो आप लोग Probability Technique में कैलकुलेट करोगे is you are going to calculate the expected cash inflow. ये है मेरा वर्किंग नोट 1।
Expected cash inflow sir कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो जो भी कैश फ्लोज दिया है उसका एक प्रोबेबिलिटी अटैच्ड होगा। So cash inflows multiply by probability जब आप करोगे you will get the expected cash inflow. इस एक्सपेक्टेड कैश इनफ्लो को जब आप डिस्काउंट करोगे you will get the present value of expected cash inflow minus initial investment जो मेरा कैश आउटफ्लो है ही, and I will get the expected net present value. अब ये हो सकता है सिंगल पीरियड हो, ये हो सकता है मल्टी पीरियड हो। तो सिंगल पीरियड हो या मल्टी पीरियड हो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, same to same concept use करना है। और मैं अभी आप लोगों के साथ एक एग्जांपल भी शेयर करने वाला हूं जहां पे अपन लोग ये सेम चीज करने वाले हैं। तो पहले मैंने आप लोगों को बता दिया है कि भाई सिंगल पीरियड में क्या होगा, मल्टी पीरियड में क्या होगा, अलग-अलग तीन साल का सेम कॉन्सेप्ट चलना है, बट तीन साल का आपको दिया होगा। तो ईयर वन का सबसे पहले आप एक्सपेक्टेड कैश फ्लोज फाइंड करोगे। कैसे एक्सपेक्टेड कैश फ्लोज फाइंड कर रहे हो? Cash flows multiply by probability is expected cash flows, expected cash flows. तो ऐसे करते करते आपको एक टोटल ईयर वन का एक्सपेक्टेड कैश फ्लोज मिलेगा, करेक्ट। ये जो ईयर वन का एक्सपेक्टेड कैश फ्लोज है आप इसको डिस्काउंट करोगे at the discounting rate which is given, and you will get the expect present value of expected cash flow of year one. Year two, year three के लिए करोगे, माइनस इनिशियल इन्वेस्टमेंट कर दोगे, आपको मिल जाएगा multi period, uh, probability technique. Alright guys, so अगर मेरे को यहां पे लिखना हो इन टर्म्स ऑफ this तो मैं क्या करूंगा भाई, फोर्थ मैं बोलूंगा यार मेरा अभी आ गया है Probability Technique, और मेरा Probability Technique is purely, याद रखना कभी भी वर्ड प्रोबेबिलिटी आया ना तो एक्सपेक्टेड ही होगा, एक्सपेक्टेड रिटर्न जैसा अपन लोग ने पढ़ा है, यहां पे वर्ड है expected net present value, expected net present value. तो एक्सपेक्टेड नेट प्रेजेंट वैल्यू आप कैसे कैलकुलेट करने वाले हो, तो आपको दिया होगा कैश इनफ्लो, आपको मल्टीप्लाई करना है प्रोबेबिलिटी के साथ। पहला से फॉर एग्जांपल ये पहला है तो इसको पहले प्रोबेबिलिटी के साथ करो, से दूसरा है तो इसको आप दूसरी के प्रोबेबिलिटी के साथ करो। जैसे ही आप कोई भी चीज को प्रोबेबिलिटी के साथ मल्टीप्लाई करते हो आपको मिल जाता है एक्सपेक्टेड क्या, कैश इनफ्लो, because यहां पे अपन लोग कैश इनफ्लो को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये हो गया एक्सपेक्टेड कैश इनफ्लो। एंड यहां पे जब इसका समेशन कर लेता हूं मैं तो मुझे मिल जाता है टोटल लेवल पे एक्सपेक्टेड कैश इनफ्लो। अब इस एक्सपेक्टेड कैश इनफ्लो को, चलो इसको थोड़ा इधर लिखता हूं, हाँ, इस एक्सपेक्टेड कैश इनफ्लो को जब मैं मल्टीप्लाई करता हूं डिस्काउंटिंग फैक्टर के साथ तब मुझे मिल जाता है present value of expected cash inflow. समझ रहे हैं कि नहीं आप लोग यार? सो यहां पे इसको थोड़ा सा इधर शिफ्ट कर देते हैं। Now multiplying this, <clears throat> yes, multiplying your, अरे भाई आराम से, Yes, this will give me my expected cash inflow. इस एक्सपेक्टेड कैश इनफ्लो को मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा डिस्काउंटिंग फैक्टर के साथ, मुझे मिल जाएगा present value of expected, hello, present value of expected cash inflow. And ये present value of cash, expected cash inflow का जब मैं समेशन करता हूं, मतलब इसी को समेशन करना है तो मुझे मिल जाता है present value of expected cash inflow minus जब मैं present value of cash outflow करता हूं मुझे मिल जाता है NPV, hello, NPV based on probability technique. Sir चलो फटाफट से एक सम करवा दो, ठीक है। तो ये मिल गया अपने को expected NPV based on probability. Sir आ जाओ तुम लोग के साथ एक सम करवा देता हूं यहाँ पे। ये रहा आईसीआई मॉड्यूल का सम है, probabilities for net cash flows of three years. तो सीधा मल्टी पीरियड ही करवा रहा हूं तो टेंशन नहीं है। तो ईयर वन के लिए देखो कितना सारा प्रोबेबिलिटीज दिया है, उन सबको कैश फ्लोज को प्रोबेबिलिटी के साथ मल्टीप्लाई किया, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो मिल गया ईयर वन का, एक्सपेक्टेड कैश फ्लोज मिल गया ईयर टू का, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो मिल गया ईयर थ्री का। अब इसको ईयर वन से डिस्काउंट करेंगे, ईयर टू से डिस्काउंट करेंगे, ईयर थ्री से डिस्काउंट करेंगे। जैसे ही मैंने यहाँ पे ये देखो इसको डिस्काउंट कर दिया, मुझे मिल गया present value of expected cash flow. मेरे को मिल गया प्रेजेंट वैल्यू ऑफ, हेलो बोलो, present value of expected cash flows. So present value of expected cash flows, तो कैश फ्लो था उसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया तो एक्सपेक्टेड हो गया, उसको डिस्काउंटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई किया तो प्रेजेंट वैल्यू हो गया, माइनस कैश आउटफ्लो तो जो दिया हुआ है वही दिया हुआ होता है, and we get the expected net present value using the concept of probability. I hope we are clear. तो ये तो आप लोगों को है ना पढ़ाते पढ़ाते चीज सूझ गई मेरे को कि कैश फ्लो को जब प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया तो मिल गया वाह वाह एक्सपेक्टेड कैश फ्लो। फिर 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 आगे बढ़ा मैं, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो को, हेलो, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो को डिस्काउंटिंग फैक्टर से मिल गया तो मिल गया present value of expected cash inflow. अच्छा, यस सर, गॉचा, डन। फिर बाद में आगे बढ़ेंगे अपन लोग नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के ऊपर, एंड that is Variance. ये अपना Variance सेम टू सेम वही Variance है जो अपन ने किया था पोर्टफोलियो में। क्या करते थे अपन लोग मालूम? पोर्टफोलियो में Variance जब मेरे को कैलकुलेट करना होता तो मेरे लिए फॉर्मूला क्या था पोर्टफोलियो में? X minus x bar the whole square. याद करो, याद करो, x minus x bar the whole square into probability और इसका समेशन। यहां पे भी बस वैसा ही कुछ है, बस ये x बार हो जाएगा एक्सपेक्टेड कैश फ्लोज। सो ये हो गया मेरा एक्सपेक्टेड कैश इनफ्लो, ये हो गया मेरा cash flow. So cash flows minus expected cash flow the whole square into probability तो दी हुई होती है, इसका समेशन। क्लियर है? तो देखो अभी क्वेश्चन में आप लोगों को एक बार एक आइडिया दे देता हूं कि कैसा बनेगा। सो यहां पे मेरे पास दिया होगा कैश फ्लो वन, यहां पे दिया होगा कैश फ्लो टू, यहां पे दिया होगा कैश फ्लो थ्री। इसको मैं जब मल्टीप्लाई करूंगा प्रोबेबिलिटी वन, प्रोबेबिलिटी टू, एंड प्रोबेबिलिटी थ्री के साथ, तो मुझे मिल जाएगा ये सब का जो समेशन है ना, ये सब मल्टीप्लाई करके जो इधर समेशन आएगा ना, that will be my expected cash inflow. इस एक्सपेक्टेड कैश इनफ्लो को मैं यहाँ पे यूज करूँगा, राइट। अब क्या बोला है देखो, individually cash flows minus expected cash flow, फिर ये cash flow two minus expected cash flow, cash flow three minus expected cash flow, square into probability तो यहाँ पे दिया हुआ ही है। जब इसको सॉल्व करोगे आपको मिल जाएगा Variance. एंड इस Variance का Standard Deviation में कन्वर्जन तो बेटा कितना इजी है, तो कोई भी Variance को आप Standard Deviation में कैसे कैलकुलेट कर सकते हो? Absolutely correct. When you do root of variance, when you do root of variance, you will get Standard Deviation. You will get Standard Deviation. Are we clear everybody? चलो सर एक सम कर लेते हैं तो अपने को और क्लैरिटी आ जाएगा। देखो, just to give you a perspective from the magic book, so expected cash flow है मेरे पास, तो net cash inflow one, net cash flow one into probability one, net cash flow two into probability two, ऐसे करते जाएँगे मुझे मिल जाएगा expected cash, expected net cash flow, वो मेरा ये आ गया। अब नेट कैश फ्लोज तो दिए हुए, माइनस एक्सपेक्टेड कैश फ्लो तो वो सेम ही चलने वाला है जो मैंने यहाँ पे कैलकुलेट किया, प्रोबेबिलिटी दी हुई है हर एक, अ, साल की, I will get the variance, correct. उसी को रूट किया Standard Deviation, और उसी के कनेक्शन में निकाल लेते हैं Coefficient of Variation. अगर आप लोगों को याद हो तो फिर अगर आप लोगों को याद हो तो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में मार्कोविट्स का एफिशिएंट फ्रंटियर था, उसमें अपने को बोला था कि भाई देखो सेम रिटर्न्स रहा और लोएस्ट रिस्क, तो वो लोएस्ट रिस्क वाला चूज करने का, बाकी सब बाहर डोमिनेंट थियरी। अगर सेम रिस्क रहा हाईएस्ट रिटर्न जो है उसको चूज करने का, बाकी सबको बाहर डोमिनेंस थियरी। बट अगर रिस्क रिटर्न सेम नहीं है, अलग अलग है, then you have to use the concept of coefficient variation, जहाँ पे अपन लोग करते थे रिस्क अपॉन रिटर्न। यहाँ पे रिस्क है Standard Deviation, रिटर्न है एक्सपेक्टेड NPV और expected cash flow, and based on that we will get our next formula Coefficient of Variation. So boss मैं ऊपर वाले फॉर्मूला से, ऊपर वाले फॉर्मूला से Standard Deviation तो फाइंड करने ही वाला हूँ, और expected return expected cash flows तो मेरे पास अवेलेबल ही है, अगेन वो भी मैंने कैलकुलेट किया है, तो I will easily get the coefficient of variation. I will easily get the coefficient of variation. Therefore COV is equal to क्या? It will be standard deviation, it will be standard deviation upon expected cash flows, upon expected cash flows या expected present values, भैया जो भी इनकमिंग है वो।
Got it? तो ये हो गया मेरा basically this represents risk upon return. कभी भी याद रखना जो न्यूमरेटर होता है ना वो डिटरमाइन करता है कि आपको रेशियो क्या चाहिए। अगर न्यूमरेटर रिस्क है तो we want the ratio to be lower the better. Mathematics की बात बता दी मैंने आपको, we want the risk to be lower the better. Are we understanding guys? So risk upon return, lower the better. Gotcha everybody? Yes sir. आओ एक एग्जांपल सॉल्व करते हैं जिससे चीजें और क्लियर हो जाएगी। तो ये रहा, मेरे पास दो प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट ए और प्रोजेक्ट बी। तीनों का मेरे को, दोनों का मेरे को Variance, Standard Deviation और Coefficient of Variation फाइंड करना है। सबसे पहले मैं Variance फाइंड करूंगा। Variance फाइंड करने के लिए मेरे को चाहिए expected net cash flows. Cash flows into probability करते जाऊंगा तो मुझे एक्सपेक्टेड नेट कैश फ्लोज मिल जाएगा। Cash flows multiply by probability करूंगा तो एक्सपेक्टेड नेट कैश फ्लो मिल गया एंड that is 14,000। अब इंडिविजुअली हर एक कैश फ्लो को उससे माइनस करते जाऊंगा। सो आ जाओ भाई, इंडिविजुअली 10,000 माइनस 14,000 का स्क्वायर इनटू पहले का प्रोबेबिलिटी। इंडिविजुअली ये देखो, ये 14,000 तो सब में अब कॉमन ही हो गया, 14,000 तो मेरा एक्सपेक्टेड नेट कैश फ्लो है वो तो सब में कॉमन ही हो गया। बाकी जो मेरा प्रोजेक्ट ए के जितने भी कैश फ्लोज है 10, 12, 14, 16, 18, वो मैं यहाँ पे देखो उसके साथ माइनस कर रहा हूँ, स्क्वायर कर रहा हूँ, दूसरे का प्रोबेबिलिटी माइनस कर रहा हूँ, स्क्वायर कर रहा हूँ, तीसरे का probability, and that is how I will get the Variance. इसी को रूट कर दूंगा तो मुझे मिल जाएगा Standard Deviation. एंड जब मुझे Coefficient of Variation फाइंड करना है तो ये Standard Deviation जो मैंने ऊपर फाइंड किया divide by expected net cash flow, hello, divide by जो यहां मेरे, मेरा एक्सपेक्टेड नेट कैश फ्लो आया उससे डिवाइड किया, and I will get the, yes, I will get the coefficient of variation. So lower the risk, lower, I mean lower the coefficient of variation, lower the risk. Are we clear everybody? Yes. So this is how the whole system works. यहाँ पे देखो 0.16 आया, 0.23 आया, तो लोअर किस में है Coefficient of Variation A में, तो उसका रिस्क लोअर है। इसी के साथ yes, we have completed the statistical techniques. So statistical techniques तीनों मेरी हो गई है, याद रखने का क्या, probability, correct, Standard Deviation, Variance and Coefficient of Variation. From statistical technique we will now move on to the conventional techniques. And मैं आपको बता दूं कि conventional techniques में दो मेथड है, एक है मेरा सर्टेनिटी, uh, इक्विवेलेंट एंड दूसरा है मेरा Risk Adjusted Discount Rate. तो ये रहा मेरा वो, किधर गया भाई डायग्राम, या एंड ये रहा मेरा वो diagram. So it is Risk Adjusted Discount Rate and certainty equivalent. So Risk Adjusted Discount Rate क्या होता है, बहुत ही सिंपल है, मतलब मैं आपको यहाँ पे एक बार समझा देता हूं और उसके बाद में Magic book के थ्रू भी बता दूंगा। So Risk Adjusted Discount Rate खाली एक ही चीज बताता है, क्या पता है क्या वो बताता है कि क्या डिस्काउंट रेट आपको चूज करना है। तो वो बोलता है देखो एक तो मार्केट में जो रिस्क फ्री रेट है वो तो है ही अवेलेबल, साथ में जो आपको प्रोजेक्ट का रिस्क लगता है तो उतना रिस्क प्रीमियम ऐड कर दो, आपको मिल जाएगा आपका डिस्काउंट factor which is risk adjusted discount rate. तो जो भी कैश फ्लोज होगा उसको रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट से डिस्काउंट करना है and you will get your answers. So guys now let me tell you, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ RADR अप्रोच, इसको बोलेंगे, अ, रिस्क एडजस्टेड, हेलो, इसको बोलेंगे risk adjusted discount rate, risk adjusted discount rate. So ये कितना हो जाएगा, it will be risk free plus risk premium. It will be risk free plus risk premium. So boss मेरा risk free rate, this will be given, this will be given, add करके बना दो risk adjusted discount rate. This is the rate at which cash flows will be discounted, will be discounted. Wow sir, इतना इजी। हाँ आओ देखते हैं एक एग्जांपल जो आईसीएआई ने अपन सब के लिए प्रेजेंट किया है। तो यहाँ पे जो मेरा फॉर्मूला है देखो, based on the concept that investors demand higher returns from risky projects, जितना रिस्की उतना रिस्क प्रीमियम ज्यादा, return for bearing extra risk. ये अपन लोग बीटा के टाइम पे भी सेम चीज पढ़ चुके हैं। सो अब ये रहा मेरा, देखो क्वेश्चन में दे दिया है रिस्क फ्री रिटर्न 7%। हाँ भैया, risk free return 7%, risk premium adjusted 7%। So मेरा 14% का डिस्काउंट रेट लगेगा, तो जो भी कैश फ्लो है मेरे को डिस्काउंटिंग फैक्टर करना है 14% के साथ। हो गया मेरा रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट। 60 को 14% ईयर 2 के डिस्काउंट रेट के हिसाब से करना है, हो गया मेरा, यस, हो गया मेरा रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट। इसके हिसाब से जो भी मेरा present value of cash inflo आएगा minus minus my present value of cash outflo which is 100 lakhs, इसी के साथ होता है मेरा risk adjusted discount rate complete. इसी के बाद कन्वेंशनल टेक्निक में आता है second technique and that is called as the certainty equivalent. मैं आपको बता देता हूं certainty equivalent approach is very easy. देखो अब मैं अगर आपको पूछता हूं कि यार अब मेरा रिवीजन लेक्चर्स सुन लिया है तुम लोग ने, तुम लोग ने मेरा अगर लेक्चर्स भी लिया है तो क्या आप लोग को कॉन्फिडेंस आ रहा है कि you can score the maximum marks? The answer is yes sir. So 60 marks आएगा, उसका क्या अश्योरिटी लग रहा है सर? 95% है सर, 60 मार्क्स आएगा ही आएगा। 75 आएगा, उसका क्या लग रहा है अश्योरिटी सर? 75 का सर 80% लग रहा है सर, सच्ची बोलता हूँ 80% लग रहा है सर, आ जाएगा उतना। 85 टू 90 के बीच में आएगा सर, 60% लग रहा है सर, पेपर का भरोसा नहीं है सर, कुछ भी अगर एमसीक्यूज में कुछ डिफिकल्ट या कुछ पूछ लिया तो सर, सो एकदम ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहता हूँ, बट सर 60% चांसेस है कि सर 85 टू 90 के बीच में भी आएगा। तो आप क्या कर रहे हो पता है क्या, जो भी आपके मार्क्स है उसको आप एक वेट दे रहे हो जिससे आपको एक सर्टेनिटी पता चल रहा है कि यार इतना तो आने का चांस है ही है, इतना तो आने का चांस है ही है। वैसे ही कैश फ्लो के साथ होता है, तो कैश फ्लोज है, क्या ये कैश इनफ्लोज आपको मिल ही जाएगा, कंफर्म है क्या सर? एक चांस है, तो वो जो चांस है उसको कहते हैं सर्टेनिटी इक्विवेलेंट। जी हाँ, तो मेरा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है बेटा, मेरा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच। हेलो, मेरा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच, जिसको मैं क्या बोलूंगा, cash flows, cash flows into certainty equivalent. इस सर्टेनिटी इक्विवेलेंट को बोलते हैं अल्फा, इस सर्टेनिटी इक्विवेलेंट को बोलते हैं alpha. So cash flows into certainty equivalent जब मैं करता हूं मुझे मिल जाता है सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच, मेरे को मिल जाता है सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच। हे समझो गुरु एवरीबॉडी। सो यहाँ पे आओ फटाफट एक एग्जांपल ले लेते हैं जिससे अपने को ये चीज क्लियर हो जाएगी। So calculate certain cash flows. तो आपको जो कैश फ्लोज दिया हुआ है ना वो सर्टेन कैश फ्लोज नहीं है, उसमें एक रिस्क फैक्टर इन्वॉल्व है। तो एक्सपेक्टेड है हमारे को ये। तो अभी मैंने जब जैसा आप लोगों को मार्क्स का एग्जांपल दिया था, तो से फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूं कि यार सुनना, तेरे को 60 मार्क्स आएगा, क्या लग रहा है सर मेरे को तो है ना 90% गारंटी है कि मेरे को 60 तो आएगा ही आएगा। तो उससे पता चलता है कि यार देख 60 आए ना है, बट 60 इंटू 90% मतलब 54 तो सर कहीं का नहीं है, 101%। वैसे ही कैश इनफ्लोज के लिए कैश इनफ्लोज एक्सपेक्टेड है 10, बट सर चांसेस है कि सर्टेनिटी इक्विवेलेंट कोएफिशिएंट बोलता है 90%। तो सर मेरे को लग रहा है कि यार 9 लाख तो मेरे को कैश फ्लोज मिल ही जाएगा। इसको सर अपन लोग डिस्काउंटिंग फैक्टर से कर लेते हैं। सर 15 लाख आने का चांसेस सर 85% है कि सर आ ही जाएगा। सो सर्टेनिटी, तो मैंने क्या कर दिया, ये जो एक्सपेक्टेड कैश फ्लो इसमें एक सर्टेनिटी इक्विवेलेंट का मिक्सचर डाल दिया है। सो मुझे पता चल जाता है कि मेरा अब सर्टेन कैश फ्लोज कितना है। ये एक्सपेक्टेड था, इसमें सर्टेनिटी इक्विवेलेंट दिखा दिया, डाल दिया, तो मुझे मिल गया ये मिला के सर्टेन कैश फ्लोज, ये मिला के मुझे मिल गया सर्टेन कैश फ्लोज। हे समझे गुरु, अभी क्लियर एवरीबॉडी। इसी के साथ कंप्लीट होता है मेरा क्या, conventional technique and boss with writing of formulas. अब अपन लोग चलने वाले हैं अपने नेक्स्ट टेक्निक के ऊपर, and that is other techniques. Boss ये सब भी एकदम मस्त लेवल का है। चलो आओ let's try and understand, let's try and understand that as well. So अब अपन लोग आने वाले हैं फटाफट कौन से वाले टेक्निक्स के ऊपर। Yes, we are now coming to the other techniques, and ये अदर टेक्निक्स में मेरे पास चार टेक्निक्स है, एक से बढ़कर एक। कहां गया भाई, ये रहा। एंड ये अदर टेक्निक्स है मेरे पास चार। कौन सी कौन सी है ये? Sensitivity, scenario, simulation and Decision Tree. चलो लेट द गेम बिगिन। तो अदर टेक्निक्स में सबसे पहले आ जाते हैं अपन लोग Sensitivity Analysis के ऊपर। क्या होता है ये Sensitivity Analysis, let me explain you. तो गाइज आप लोग ने सुना होगा कि भाई सेंसिटिविटी मतलब चेंज। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट मेरे लिए कौन सा होता है in capital budgeting? It is net present value. अगर नेट प्रेजेंट वैल्यू में कोई चेंज हो रहा है ना, तो उससे मेरे डिसीजन मेकिंग में बहुत बड़ा इंपैक्ट आता है। यस का नो और नो का यस आ सकता है। तो Sensitivity Analysis वही एनालाइज करती है दैट अगर मेरे कोई एक एलिमेंट में चेंज आ रहा है, उस एक एलिमेंट के चेंज की वजह से मेरे नेट प्रेजेंट वैल्यू के ऊपर क्या इंपैक्ट आ रहा है एंड अकॉर्डिंगली मेरे डिसीजन में क्या इंपैक्ट आ रहा है। तो I will write here Sensitivity Analysis. तो अगर मुझे कोई बोले सर Sensitivity Analysis क्या होता है, I will say impact of change in one factor and उसकी वजह से रिजल्टेंट मेरे NPV पे क्या इंपैक्ट आ रहा है। चलो आओ देखते हैं Magic book में अपन लोग ने कैसे किया, and then we will obviously write and understand as well. So Sensitivity Analysis used to study the changes in the variable on the outcome of the project. जी हाँ, on the outcome of the project. So कोई भी चेंज हो सकता है, price of the product, cost per unit, cost of capital, कोई भी चीज में। तो इसमें क्या करना है आपको, सबसे पहले फाइंड करना है कि भाई कौन सा वेरिएबल है, कौन सा वेरिएबल है। It could be selling price per unit, variable cost per unit, total sales, anything. कौन से वेरिएबल की वजह से मेरा NPV चेंज हो रहा है और बस उसका इंपैक्ट मेरे ओवरऑल NPV पे क्या चेंज आ रहा है। सो एनालाइजिंग the, पहले फाइंड द वेरिएबल, कोई भी एक वेरिएबल में चेंज होगा, बाकी सारे variables as it is and मेरे NPV में उसका क्या इंपैक्ट आया है। आओ मैं आपको यहां पे लिख के बताता हूं। सो, सबसे पहले आप क्या करोगे पता है क्या, आप कैलकुलेट कर लोगे अपना करंट NPV। तो मैंने यहां पे कैलकुलेट कर लिया मेरा करंट NPV। अब मैं देखूंगा कि यार बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से NPV चेंज हो सकता है। I just have to pick up one factor. Again I am telling you, I just have to pick up one factor. तो change in one factor, change in one factor, that factor could be anything boss. It could be a selling price per unit, it could be a variable cost per unit, it could be a discounting factor, it could be a project life, कुछ भी हो सकता है वो। बट ध्यान रखना change in only one factor, इसको मैं हाईलाइट कर रहा हूं, change in only, change in only one factor. तो एक फैक्टर की चेंज की वजह से अब मेरे बाकी के NPV में क्या चेंज आ रहा है। इधर मेरे को एक चीज लिखना पड़ेगा, अदर फैक्टर्स रिमेनिंग सेम। तो सेलिंग प्राइस यूनिट पर, पर यूनिट चेंज किया चलेगा, but other factors have to remain same. तो other factors, hello, remaining same, other factors remaining same. इसका इंपैक्ट मेरे NPV पे क्या आ रहा है, how does it impact the NPV, change in NPV और इंपैक्ट, इंपैक्ट ऑन NPV। तो अगर मेरे को इसको लिख के बताना है, सो बेसिकली Sensitivity Analysis क्या है, या खाली इधर मैं लिखता हूं सेंसिटिविटी क्या है, it is the overall impact, क्या बोला मैं, it is the overall Impact on NPV किसकी वजह से? By change of one factor, by change of one factor is called as sensitivity, is called as sensitivity. समझ में आ गया क्या आपको एवरीबॉडी? यस सर। चलो सर, ये चीज तो एकदम मस्त में I think easily understandable है कि एक फैक्टर को बेसिकली चेंज करना है। और मैं आपको बता दूं, एग्जाम में अगर सेंसिटिविटी से रिलेटेड क्वेश्चन आता है then in that case आप समझ सकते हो कि एग्जाम का जो पेपर का लेवल है वो काफी अच्छा है। तो इसको एकदम अच्छी तरह से समझना ही, और चीजें है इसमें इनडेप्थ। अभी आप लोग को मैंने खाली एक बेसिक आइडिया दे दिया है, इसके रिलेटेड एक एग्जाम्पल भी बताऊंगा, don't worry. अब इसको सॉल्व करने के तीन मेथड्स है, इस सेंसिटिविटी को सॉल्व करने के तीन मेथड है। ये देखो इधर मैंने आप लोगों के लिए प्रॉपरली सब यहाँ पे बना के रखा है, इसको भी गो थ्रू करवाऊंगा, ये चार्ट को भी, don't worry. हाँ सर, ये pdf सब कहाँ पे मिलेगा? telegram channel है ना बेटा, फिर काहे को टेंशन लेते हो, ठीक है। चलो तो अब सेंसिटिविटी के ऊपर मैं आता हूं, तो मैं आपको बोलता हूं यहाँ पे सेंसिटिविटी के लिए तीन मेथड है। एक है फर्स्ट मेथड, दूसरा है सेकंड मेथड, तो दूसरा है सेकंड मेथड, एंड तीसरा है थर्ड मेथड। तीनों मेथड अपने को प्रॉपरली समझने हैं, ठीक है। फर्स्ट मेथड क्या बोलता है, पहले वो मैं लिख देता हूं। If change in factor percentage is given, अगर ये गिवन है then in that case कैसे उसका इंपैक्ट आएगा। दूसरे मेथड में और दो मेथड है, तो दूसरे मेथड में बोलता है मेक NPV Zero, सीधा आईसीएआई बोलता है भाई NPV को जीरो कर दो, तो मेक NPV Zero. इसको सॉल्व करने के लिए भी दो मेथड है, एक जिसको बोलते हैं अपन लोग Equation Method और दूसरा जिसको अपन लोग बोल सकते हैं Formula Method, उसको बोल सकते हैं अपन Formula Method. And last and the most important तो नहीं बोलूंगा, but and the third is called as ICAI assumption method. तो इसमें ICAI assumes 10% change. तो चलो एक एक को पहले इंपैक्ट करते हैं। सबसे पहला मेथड है if change in factor is given. So यहां पे मॉड्यूल का अगर आप लोग क्वेश्चन देखते हो तो मॉड्यूल में जो एग्जांपल दिया हुआ है वो मैंने लिया है। उसमें उन्होंने बोला है that there is going to be a 2.5% adverse variance. दिख रहा है आप लोगों को? 2.5% एडवर्स Variance. अब ये किसी भी चीज में हो सकता है। उन्होंने बोला है कि कैपिटल कॉस्ट में अगर एडवर्स Variance है तो ध्यान रखना, अगर कैपिटल कॉस्ट में एडवर्स Variance है मेरे बाकी सारे फैक्टर्स सेम रहेंगे। दूसरा सेलिंग प्राइस पर यूनिट, तो अगर सेलिंग प्राइस पर यूनिट में मैं एडवर्स Variance से चेंज कर रहा हूं, बाकी सारे फैक्टर्स चेंज कर, सेम रहेंगे। So therefore recalculating by increasing capital cost keeping all other variables same, या decreasing selling price keeping all other variables same. बस उसी से रिलेटेड ये मेरा एग्जांपल बन गया। अब देखो मेरा कैपिटल कॉस्ट है रुपीज 400 करोड़ और मैं बोल रहा हूं कि 2.5% का उस पे इंपैक्ट आया है। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है बताया क्या, calculate the current NPV of the project. जब तक आप करंट NPV कैलकुलेट नहीं करोगे तब तक आपको पता क्या चलेगा कि भाई उसके उसका जो फैक्टर का चेंज है उसकी वजह से NPV में क्या इंपैक्ट आया है। So always the first step will be calculate the NPV of the current project. तो करंट सिचुएशन के हिसाब से मेरा क्या यहाँ पे, अ, चेंज आया है। तो फर्स्ट मेथड को अगर मेरे को थोड़ा इधर एलेबोरेट करना है तो मैं बोल सकता हूं फर्स्ट मेथड में calculate current NPV without giving the impact. फिर मैं बोलूंगा सेकंड, अ, स्टेप में कि change one factor other remain same. फिर, अ, recalculate the new NPV, recalculate the new NPV, और फिर बाद में आता है मेजर the change. कैसे मेजर करोगे? फिर आता है मेजर the change. कैसे मेजर करोगे? सो आप बोलोगे भाई करंट NPV कितना था, या फिर ऐसे लिख दो न्यू NPV मेरा कितना आया और मेरा करंट NPV कितना था, divide by obviously current NPV, because base आपका करंट NPV का है और वही आप चेक कर रहे हो कि कितना चेंज हुआ है। समझेगा पब्लिक? सो इस हिसाब से आपको फर्स्ट मेथड पे इंपैक्ट देना है। अब आ जाओ, इंपैक्ट देने का टाइम आ गया है। तो ये देखो, अ, मेरा पहले मैंने करंट NPV फाइंड आउट कर लिया, तो नेट Present वैल्यू आ रहा है मेरा 134.6 बेस्ड ऑन 400 का कैश आउटफ्लो, 200 का मेरा, अ, यहाँ पे देखो कैश इनफ्लो आ जाएगा, सेलिंग प्राइस 100 माइनस 50, अ, माइनस फिक्स्ड कॉस्ट प्लस डेप्रिसिएशन, ये सब करके मेरा कैश इनफ्लो आ जाता है 200, मेरा कैश इनफ्लो आ जाता है 200। अब उसको इंपैक्ट देना है, तो देखो मेरा जो करंट पोजीशन है 100 माइनस 50, 50 आ गया इनटू नंबर ऑफ यूनिट्स, फिर उसमें से फिक्स्ड कॉस्ट माइनस किया और फिर मेरा कैश इनफ्लो आ गया 200। अब आ जाओ पहले चेंज के ऊपर, initial capital cost increase to 410। Sir कैसे 410 हुआ? पहले कैपिटल कॉस्ट था 400 करोड़, देखो रे जरा क्वेश्चन को। अब कैपिटल कॉस्ट में 2.5% का एडवर्स चेंज है, अगर कॉस्ट में एडवर्स चेंज आता है ना तो वो बढ़ जाता है, तो 2.5% आ गया, तो यहाँ पे मेरा हो गया 410। अब देखो मेरा बाकी सब ज्यों का त्यों है, मेरा यहाँ पे कैपिटल कॉस्ट तक मैं पहुंचा हूं ना तब तक सब चीज ज्यों का त्यों है, this is as it is, क्योंकि मेरे को चेंज खाली एक ही फैक्टर में करना है, and that is initial capital cost, and that is initial capital cost, and that is rupees 410 हो गया है। समझ में आया आपको? फिर बाद में आ जाओ नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के ऊपर, which is adverse variance of two point five percent on selling price. कोई भी इनकम वाली चीज में एडवर्स Variance आता है तो उसका कम हो जाता है अमाउंट। सो यहाँ पे मेरे पास था हंड्रेड रुपीज, हंड्रेड में मेरा two point five percent selling price में कम हो गया, तो बेटा ये हो गया ninety seven point five, बेटा ये हो गया ninety seven point five, तो ये मेरा आ गया ninety seven point five. अब इस ninety seven point five के सेलिंग प्राइस को मैंने इधर चेंज कर दिया है। तुम लोग नोट करोगे बाकी सब चीजें ज्यों की त्यों हैं, बाकी सारी चीजें ज्यों की त्यों हैं। ये देखो फोर हंड्रेड वापस से फोर हंड्रेड बन गया ये। <laughs> So that is how my whole system works. हाँ, so that is how my whole system works. फिर बाद में ऐसे फॉर एग्जांपल मेरा कॉस्ट पर यूनिट, तो अब ये कॉस्ट पर यूनिट में चेंज है, फिफ्टी था, अ, टू पॉइंट फाइव परसेंट आप चेंज करो तो फिफ्टी पे कोई भी कॉस्ट अगर बढ़ता है, कोई भी कॉस्ट में एडवर्स Variance आता है तो it increases, तो टू पॉइंट फाइव परसेंट का चेंज आया, फिफ्टी वन पॉइंट टू फाइव आ गया, लिख दिया मैंने। एंड बाद में देखो ये हंड्रेड एंड बाकी सब मेरा है, क्या बोला, ज्यों का त्यों। बोलो बोलो चल चल, राइट, अभी क्लियर। इसको बोलते हैं sensitivity analysis using the first method. अगर फैक्टर का चेंज वो लोग ने क्वेश्चन में, अ, कैटेगोरिकली स्पेसिफिकली दे दिया है तो अपना टेंशन खत्म, एंड अपने को बस वही डायरेक्टली यूज करना है। समझ गुरु, डन सर। फर्स्ट मेथड एकदम मस्त में अपने को क्लियर हो गया है सर। सेकंड मेथड के ऊपर आते हैं, तो मेरा सेकंड मेथड क्या बोलता है कि, कि मेक NPV Zero. तो आ जाओ मैं भी आप लोगों को सेकंड मेथड एक्सप्लेन कर देता हूं। सो सेकंड मेथड है मेरा मेक NPV Zero. भाई अगर यहाँ पे मेक NPV Zero अगेन आपको बोलेगा क्वेश्चन, आपको टेंशन नहीं लेना, इंस्टीट्यूट आपको बताएगा कि भाई कब NPV Zero लेना है। तो इसमें मैंने जैसा आपको बताया कि बॉस दो मेथड से मैं कर सकता हूं, या तो मैं इसको Equation Method से भी कर सकता हूं और दूसरा मैं इसमें Formula Method भी घुसा सकता हूं। एक एक करके मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। सपोज अपने को Equation Method यूज करना है, तो अगर Equation Method यूज करना है then in that case मैं आपको चाहूंगा कि मेरे साथ आप दो तीन स्टेप्स लिख लो, समझ लो। सो यहाँ पे भी है वो स्टेप्स। तो सबसे पहले कैलकुलेट द करंट NPV। मेरे हिसाब से मैं आपको एक बार लिख लिख के समझाते जाता हूं, सो और अच्छा आप लोगों को सबकॉन्शियसली दिमाग में सेट होते जाएगा। पता है कि नहीं आपको, कोई चीज पढ़ी हुई और कोई चीज लिखी हुई, लिखी हुई चीज will have a impact five times more than पढ़ी हुई चीज। हम्म, बता रहा हूं, बाकी आप लोगों का चॉइस है, समझदार को इशारा काफी है। सो Equation Method जो होता है यहाँ पे, इसमें आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने हैं। सबसे पहला है स्टेप वन, वही कैलकुलेट द करंट NPV, क्योंकि मैं जो मेरा चेंज है वो मेजर किसके साथ करूंगा। तो मैंने मेरा करंट NPV फाइंड आउट कर लिया है। फिर बाद में आ जाता है मेरा सेकंड, एंड that is कि भाई अब एक फैक्टर में चेंज होने वाला है, कितना चेंज होने वाला है वो मुझे नहीं पता। अगर मुझे पता होगा कि कितना चेंज होने वाला है तो मेरा फर्स्ट मेथड में आ गया वो, बट यहां पे मुझे नहीं पता है कितना चेंज होने वाला है, बट मुझे इतना चेंज करना है कि NPV Zero हो जाए। क्या बोला, इतना चेंज करना है कि NPV Zero हो जाए। सो यहां पे मैं लिखूंगा let the Factor to be changed, let the factor to be changed be x. तो से for example selling price per unit change करना है तो एंड अपने को क्या इंश्योर करना है, such that, hello, such that NPV is equal to शून्य, zero, such that NPV is equal to zero. So NPV क्या होता है अपने को पता है, present value of cash inflow minus present value of cash outflow is equal to NPV. और वो, वो लोग बोल रहे हैं कि जीरो हो जाना चाहिए, वो NPV अगर मेरा जीरो हो गया देन इन दैट केस काम हो गया। अब देखो present value of cash outflow का तो टेंशन नहीं है, present value of cash inflow आप कैसे कैलकुलेट करते हो आप मुझे बताओ। क्या ना इसे present value of cash inflow अगर आपको कैलकुलेट करना था, अभी जो अपन लोग ने एक एग्जांपल लिया था तो क्या किया था, देखो selling price per unit minus variable cost से माइनस फिक्स्ड कॉस्ट। अब यहाँ पे अपना एक एग्जांपल के तौर पे रखते हैं, ध्यान से समझना। So what I will say is say selling price minus से variable cost, selling price per unit minus variable cost per unit into number of units, ये पूरा का पूरा मैं कर दूंगा मल्टीप्लाई डिस्काउंटिंग फैक्टर से, ये पूरा मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा डिस्काउंटिंग फैक्टर से, बराबर है। प्लस से selling price per unit minus variable cost per unit, बराबर है, इनटू वही नंबर ऑफ यूनिट जो भी है इनटू डिस्काउंटिंग फैक्टर 2। ये करते करते मुझे मिल जाएगा present value of cash inflow, बराबर है। इसमें मैं present value of cash outflow minus कर देता हूं। Let's take the present value of cash outflow, मैं एग्जांपल के लिए ले लेता हूं 10,000। ये सब मिला के है जीरो, ये सब मिला के है जीरो। क्यों? क्यों? क्योंकि NPV मेरा जीरो है। अब मैं क्या करूंगा पता है क्या, let the selling price, let the selling price per unit be X. वो जो एक फैक्टर चेंज करना है ना, से अज्यूम करते हैं अपन लोग कि वो है मेरा x, तो क्या हो जाएगा, मैं इधर लिख दूंगा x माइनस से वेरिएबल कॉस्ट 1, ठीक है, इनटू से जो भी नंबर ऑफ यूनिट्स है, इनटू नंबर ऑफ यूनिट्स है तो वो भी दिया हुआ होगा, इनटू डिस्काउंटिंग फैक्टर 1 प्लस से वापस से x, मुझे नहीं पता है कि कितना चेंज करना है, बट कितना चेंज करना है, इतना x जितना चेंज हो जाना चाहिए, अभी x जितना मेरा सेलिंग प्राइस होना चाहिए, into number of units into discounting factor 2, ऐसे करते करते मुझे मिल जाएगा present value of cash inflow minus present value of cash outflow which is 10,000 is equal to 0। तो अब तुम लोग समझ रहे हो क्या क्या इक्वेशन बन रहा है? इक्वेशन बनेगा ऐसा, x minus two hundred से into discounting factor into point nine zero nine plus x minus से टू फिफ्टी, मैं ऐसे ही अज्यूम कर लेते हैं, इंटू पॉइंट एट टू सिक्स। ये करते करते मुझे मेरा present value of cash inflow हो जाएगा minus ten thousand is equal to zero कर देना है, minus ten thousand is equal to zero कर देना है। समझे क्या? अगर ये मैंने समझो कि कर दिया, अगर ये मैंने समझो कि कर दिया, याद रखना मैथमेटिकली कोई भी इक्वेशन जिसमें खाली एक वेरिएबल बैलेंसिंग है तो ये मुझे मिल जाएगा। तो x को मुझे कितने अमाउंट से चेंज करना पड़ेगा, तो हो सकता है मेरा ओरिजिनल x, मेरा ओरिजिनल सेलिंग प्राइस हो, पहले तो मेरे को स्टेप वन में करंट NPV फाइंड करना ही है ना, तो हो सकता है कि मेरा ओरिजिनल सेलिंग प्राइस हो 60, अब मेरा x जो मेरा न्यू सेलिंग प्राइस इस इक्वेशन को सॉल्व करके आया है वो आ गया मेरा 54, तो मुझे पता चल जाएगा कि 10% चेंज इन सेलिंग प्राइस, क्या बोला hello, 10% change in selling price will be equal to 10% change in selling price will be equal to NPV zero. तो क्या सेंसिटिविटी पे NPV zero हो जाएगा? तो सेलिंग प्राइस 10% से चेंज हुआ, other factors remaining same, NPV zero. Sir अब दूसरा हुआ तो, तो अब वेरिएबल कॉस्ट है तो सेलिंग प्राइस वही रहेगा, वेरिएबल कॉस्ट को एक्स ले लो, फिर से फॉर एग्जांपल कुछ और है, सेल्स है टोटल तो उसको एक्स ले लो, अब जो भी है तो से फॉर एग्जांपल वेरिएबल कॉस्ट है तो उसको एक्स ले लो, as so on and so forth. तो क्या आपको ये दूसरा मेथड समझ में आ गया? इसको बोलते हैं अपन लोग equation method. Calculate the current NPV, let the factor to be changed be X such that NPV is equal to zero. Present value of cash inflow minus present value of cash outflow अपने को पता है। अब ये present value of cash inflow का पूरा फॉर्मूला डाल देने का, वेरिएबल कॉस्ट है, डिस्काउंटिंग फैक्टर है, एक चीज नहीं है क्या, सेलिंग प्राइस, उसको एक्स अज्यूम कर लो, सॉल्व कर लो and you will get your final answer. इसी के साथ मेरा इक्वेशन मेथड कंप्लीट होता है। I hope समझ में आ गया होगा। तो नेक्स्ट है इसमें Formula Method. तो Formula Method में मैं आपको बता दूं, आपको एक फॉर्मूला यूज करना है, बस वो फॉर्मूला यूज कर लो और आपको आंसर मिल जाएगा। So let's understand this Formula Method. भाई मैं तो यही करूंगा, आप लोग को एक एग्जांपल के थ्रू समझाऊंगा, I think that will be better. बाकी जो फॉर्मूला है वो तो मैंने यहाँ पे तुम लोग को लिखवा ही दिया है, तो उसका टेंशन नहीं है। आओ देखते हैं what exactly is to be done in case of the Formula Method. एक एग्जांपल लेते हैं, से फॉर एग्जांपल है मेरा, अ, सेल्स है, कुछ भी एग्जांपल ले लो, 50,000, चलो 50,000 है, चलो वेरिएबल कॉस्ट ले लो से 30,000 रुपए, तो मेरा कंट्रीब्यूशन कितना आया सर 20,000, फिक्स्ड कॉस्ट मैं ले लेता हूं भाई 5,000, एंड मुझे मिल जाएगा से net profit, net present value कितना से पंद्रह हजार। अब सुनो मुझे क्या बोला है Formula Method में, देखो मेन है ना इसका रूट समझो, रूट क्या है पता है क्या, दैट अपने को मेक NPV Zero करना है। ये Formula Method से करना क्या है, मेक NPV Zero. अब अगर मेरे को इधर मेक NPV Zero करना है then in that case मैं क्या करूंगा, आप मुझे बताओ लॉजिकली, लॉजिकली खाली इतना सा देख के बताओ कि अगर मेरे को अभी ये NPV Zero करना है और मैं खाली एक फैक्टर को चेंज कर सकता हूं, मैं खाली से सेल्स को चेंज कर सकता हूं, तो मैं कैसे करूंगा, कैसे मेरा NPV Zero हो जाएगा? आप बोलोगे सर सिंपल है, अरे सर ये तो देख के ही पता चल रहा है कि देखो पंद्रह हजार का NPV है सर, अगर अपन लोग ने यहाँ पे थर्टी फाइव थाउजेंड मतलब पंद्रह हजार रिड्यूस कर दिया ना सर, पंद्रह हजार अगर अपन लोग ने ये सेल्स में से रिड्यूस कर दिया ना सर, आपका देखो NPV Zero हो जाएगा। बोला अच्छा देखने दो, देखो सेल्स जीरो किया, आ, कम किया, मतलब बेसिकली सेलिंग प्राइस ही अपने को यहाँ पे कम करना पड़ेगा, नंबर ऑफ यूनिट्स तो वही रखेंगे, तो सेलिंग प्राइस मैंने कम किया। अब वेरिएबल कॉस्ट ज्यों का त्यों तीस हजार, कंट्रीब्यूशन पांच हजार, फिक्स्ड कॉस्ट पांच हजार, अरे वाह हो गया मेरा NPV Zero, बराबर है? यस सर एकदम बराबर है। समझो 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 मेरे को लॉजिकली बताना, मेरे को लॉजिकली बताना, अगर मेरे को वेरिएबल कॉस्ट को यूज करके जीरो करना है, समझो मेरे को गाइस ध्यान से, मेरे को वेरिएबल कॉस्ट के थ्रू इसको जीरो करना है, बोलो क्या करूंगा? अब देखो वेरिएबल कॉस्ट के थ्रू जीरो करना है मतलब मैं सेलिंग प्राइस तो फिफ्टी थाउजेंड ही रहेगा। दिमाग लगाओ दिमाग लगाओ क्या कर सकते हो सर। अगर मेरे को NPV फिफ्टीन थाउजेंड से यहाँ पे जीरो करना है, अगर मेरे को ये जीरो करना है तो मेरे को सर वेरिएबल कॉस्ट को पंद्रह हजार से बढ़ाना पड़ेगा। मैं बोला एकदम सही बोला यार, तो कहना इसे ये मेरा फोर्टी फाइव थाउजेंड हो जाएगा। यहाँ पे कहना इसे अगर मैं पंद्रह हजार से बढ़ा देता हूं तो अब ये देखो ये मेरा पांच हजार, ये पांच हजार और मेरा आंसर आ गया जीरो, और मेरा आंसर आ गया जीरो। अगर तुम लोग एक चीज नोट कर रहे हो ना तो यहाँ पे मेरा जो फैक्टर कॉमन आ रहा है ना वो है कि बॉस मैं जो NPV है ना उतना ही अमाउंट मैंने यहाँ पे ऐड किया, उतना ही अमाउंट मैंने यहाँ पे लेस किया। So they, they these factors are connected to the NPV. अब मैं अगर सेल्स के ऊपर आता हूं, फोकस करता हूं मैं सेल्स के ऊपर, देखो फॉर्मूला ट्राई कर रहा हूं आप लोग को रिवीजन में डिराइव करने का, टाइम है नहीं वैसे ज्यादा, बट फिर भी अगर तुम लोग सेल्स को नोट करोगे ना तो पंद्रह हजार का मैंने सेल्स में चेंज किया है। अगर तुम लोग नोट करोगे ना वेरिएबल कॉस्ट में भी मैंने पंद्रह हजार में चेंज किया है। Now फिफ्टीन थाउजेंड मेरे को चेंज करना है, भले ही वो मैं सेल्स के थ्रू करूं, वेरिएबल कॉस्ट के थ्रू करूं, कंट्रीब्यूशन के थ्रू करूं, किसके भी थ्रू करूं, बॉस मेरे को चेंज क्या करना है, कहना इसे मेरे NPV को। सो यहां पे मेरे को पता है कि मेरे को मेरे NPV को चेंज करना है। अब मैंने क्या किया, सेल्स के ऊपर से फॉर एग्जांपल फिफ्टी थाउजेंड था, बराबर है। अब 15,000 से मैंने सेल, अ, यहाँ पे चेंज किया तो कहना है इससे अगर मेरा 30% इन शॉर्ट चेंज हो जाता है, बस 50,000 था, 15,000 से मैंने कम कर दिया मेरे सेल्स को, सो 30% का इंपैक्ट। अरे बोलो यार, तो 50,000 इंटू 30% करो जरा कैलकुलेटर के ऊपर, सो 50,000 इंटू 30% आपको मिल गया 15,000 का चेंज। यही अगर मैं इधर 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 देखो, अगर मैं यही वेरिएबल कॉस्ट की बात करता हूं तो देखो वेरिएबल कॉस्ट में क्या चेंज हुआ है, कहना है इसे वेरिएबल कॉस्ट में भी 15,000 का चेंज हुआ है, बट 30,000 के ऊपर 15,000 मतलब 50% का चेंज। अब यहाँ पे देखो मैं बोलता हूं कि भाई देखो 30,000 मतलब ये मेरा 50% का चेंज हो गया, 15,000 डिवाइड बाय 30,000 कितना होता है सर, 50% का चेंज होता है। एग्जैक्टली अगर आप लोगों को पता चला हो then in that case यहां पे जब मैं मेरे सेल्स को, सेलिंग प्राइस को 30% से चेंज करता हूं तब मेरा NPV Zero हो गया। अगर मैं मेरे वेरिएबल कॉस्ट को 50% से बढ़ाता हूं तब मेरा NPV Zero हो गया। इसका मतलब, इसका मतलब फर्स्ट सिनारियो देखो, मेरा सिनारियो ए देखो क्या हो रहा है सेल्स वाले केस में, कहना है इससे मैंने NPV लिया, बराबर है, और कौन सा NPV लिया, जो मेरा करंट NPV है, तो करंट NPV मैंने लिया और उसको डिवाइड किया किसके साथ, जो मेरा फैक्टर था। पहले केस में मेरा फैक्टर क्या था सर, पहले केस में आपका फैक्टर था सेल्स। सर दूसरे केस में आपका फैक्टर क्या था सर, दूसरे केस में आपका फैक्टर था वेरिएबल कॉस्ट। तो बोलता है सर करंट NPV बराबर है अपॉन अब मेरा फैक्टर है वेरिएबल कॉस्ट। बट because यहाँ पे हर एक चीज प्रेजेंट वैल्यू के ऊपर है, we will also ensure that we are taking the present value. So ये मैं यहाँ पे ले लूंगा प्रेजेंट वैल्यू ऑफ सेल्स, ये मैं ले लूंगा present value of variable cost. तो उससे ज्यादा भी अगर हुए, एक साल का, दो साल का, तीन साल का सेल्स है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। टोटल मेरा सेल्स इतना है और उसके ऊपर मेरे को ये NPV उतने से कम करना है, तो कितना परसेंट कम करना पड़ेगा, बोलो बोलो, चल चल। I will get with this formula method, I will get with this formula method. समझ में आया गाइस? सो यहाँ पे अब, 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 अब मेरा, अब मेरे को डेरिवेशन लिखना है। अब मेरे को यहाँ पे गाइस, अब मेरे को यहाँ पे डेरिवेशन लिखना है, तो मैं क्या बोलूंगा, इफ, अब मेरे को यहाँ पे डेरिवेशन लिखना है और मैं लिखूंगा if NPV is to be made zero, to be made zero, but using formula method, using formula method, तो मैं क्या करूंगा, तो फिर मैं बोलूंगा boss sir NPV upon present value of factor. अब वो कुछ भी हो सकता है, तो सेलिंग प्राइस के हिसाब से चेंज हुआ तो सेल्स का ले लेने का, वेरिएबल कॉस्ट का हुआ तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट लेने का, so on and so forth. ए समझ गए?
सो मेरे लिए शॉर्टकट फॉर्मूला क्या बन गया? मेरे लिए Equation Method, सॉरी फॉर्मूला बन गया। In a formula method I will say बेटा it is current NPV, hello, it is current NPV upon present value of factor, upon present value of factor. और मेरा जो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ फैक्टर है ना बेटा, वो मेरे को देखना पड़ेगा, and that is what gives me my formula method. चलो सर समझ में आ गया। अब नेक्स्ट, अब आते हैं लास्ट के ऊपर। हाँ, बस इसमें एक चीज ध्यान में रखना है कि जो मेरा एक ही अभी इसमें चीज है लास्ट बता देता हूं, जो मेरा प्रोजेक्ट लाइफ है ना, प्रोजेक्ट लाइफ, वो ये मेथड से नहीं चल सकता। प्रोजेक्ट लाइफ के लिए फॉर्मूला मेथड नहीं चल पाएगा क्योंकि पीवी ऑफ फैक्टर है। तो present value of project life क्या करूंगा, तो इसके लिए एक बचपन का मेथड यूज करना पड़ता है। अगर मेरे को प्रोजेक्ट लाइफ का कैलकुलेशन करना है, remember I have to use the concept of discounted payback, जो आप लोग ने कभी ना कभी पढ़ा होगा अपने बचपन में। It is called as discounted payback method. It is called as discounted payback method. Yes, तो आओ देखो मैं आपको दिखाता हूं कि यहां पे डिस्काउंटेड पेबैक मेथड का मतलब क्या होता है। सो से मेरे का से, अ, cash inflow year 1 10,000, 2 8,000 and 3 से 6,000, ठीक है। मेरा से डिस्काउंटिंग फैक्टर है at the rate 10%, so point nine oh nine, point eight two six, point seven five one. अरे वाह सर आपको याद है, 10% का याद रखना पड़ेगा क्योंकि इंस्टीट्यूट का जो थर्ड मेथड है ना उसमें बाय डिफॉल्ट अजम्पशन है 10% का, तो वैसा। अब, अ, मैं इधर बोलता हूं sir present value of cash inflow देखो कितना आया, सो 10,000 इंटू पॉइंट नाइन ओ नाइन सर करेंगे तो 9090, अ, इधर आ जाएगा सर 8,000 into point eight two six sir 6608 sir 6,000 into point seven five one sir 4506। Yes sir. अब मैं आपको बताता हूं मेरा कैश आउटफ्लो कितना है। मेरा से present value of cash outflow है, मेरा से present value of cash outflow है अप्रोक्सीमेटली सिक्स सेवनटीन थाउजेंड।
17,500, ठीक है। अब, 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 अब यहाँ पे आपको लेने का है cumulative inflow, present value of cumulative inflow, rather cumulation of present value of cash inflow. तो सुनो, पहला आ जाएगा 9090, तो 9090 प्लस फिर आ जाएगा 6608, तो ये आ जाएगा 15698, बराबर है। फिर आ जाएगा मेरा प्लस, uh, 4506, तो ये आ गया 20204। अब अपने को क्या बोला है कि बॉस NPV Zero करना है, याद रखना NPV Zero करना है। NPV Zero कब हो रहा है? सेकेंड ईयर के बाद, पर थर्ड ईयर के पहले, बराबर के नहीं? यस सर। सो अपने को पता है कब NPV Zero होगा। NPV zero when is the burning question. तो अपन बोलेंगे देखो सर दो साल तो लग ही रहा है, पर फिर दो साल में भी खाली सोलह हजार, पंद्रह हजार सिक्स नाइनटी एट तक का ही पैसा है, अपने को तो 17,500 चाहिए। तो मैं बोलता हूँ हाँ दो साल लग रहा है, उसके बाद क्या? तो अब अपन बोलेंगे कि सुनो सर देखो बारह महीने में कितना पैसा आया है, इंटरपोलेशन पता है वो यूज करना है। तो अपन बोलेंगे बारह महीने में सर दो हजार दो सौ चार माइनस वन फाइव सिक्स नाइन एट, मतलब सर चलो अब ये इंटरपोलेशन से मैं बता रहा मैं उसको और भी इजी मेथड चलो आपको बता देता हूँ। आ जाओ आ जाओ। अपन यहाँ पे बोलेंगे कि भाई देखो उसने थर्ड ईयर में कमाया 4506, यस सर उसने कमाया 4506, सो we will say कि बॉस उसने रुपीस 4506 कमाया कितने दिन में सर? 365 डेज में, बराबर है। तो एक दिन में कितना कमाया sir? 4506 divide by sir 365 days, sir 12.35, 12.35 per day कमाया उसने सर, 12.35 पर डे उसने कमाया। बोला वेरी गुड, अगर उसने 12.35 पर डे कमाया, अब उसको कितना कमाना है? तो अपन बोलेंगे कि यार देखो सर टोटल 17,500 चाहिए, उसमें से सर 15,698 तो हम लोग ने ले लिया, उसमें से सर फिफ्टीन, 15,698 तो हम लोग ने ले लिया, तो अब और कितना चाहिए? तो we will say 17,500 minus 15,698 and ये हो गया 1802। अब मेरे को 1802 रुपीस कमाना है एंड एक दिन में मैं कमा सकता हूँ 12.35 पर डे, तो मुझे कितना टाइम लग जाएगा बेटा, मुझे कितना टाइम लग जाएगा? तो 1802 divide by 12.35 and it is 146 days. तो मैं बोलूँगा 2 इयर्स प्लस 146 डेज में मेरा रिकवरी हो जाएगा।
आपको ये एग्जांपल ध्यान में रखना है एंड इस एग्जांपल के थ्रू ये प्रोजेक्ट लाइफ सॉल्व होता है, समझे गाइस? सो Formula Method के लिए इन जनरल मैंने आपको बताया, बट अगर प्रोजेक्ट लाइफ हुआ तो कॉन्सेप्ट यूज करना है जिसका नाम है बेटा डिस्काउंटेड पेबैक। याद है डिस्काउंटेड पेबैक में ऐसे होता था, डिस्काउंट कर लो, क्यूमुलेटिव, अ, Present value निकालो, लास्ट वाला जो है ना वो अपने को ऑब्वियसली वो एक्सीड हो जाएगा। अब उसमें जो सेकंड लास्ट है वो अपने को उतना दो साल तो लगना ही है, उससे ज्यादा कितना लगना है तो अपन बोलेंगे भाई थर्ड ईयर में, भाई थर्ड ईयर में, in third year, in third year four five zero six कमाया, four, three sixty five days में, तो एक दिन में ट्वेल्व पॉइंट थ्री फाइव कमाया। भाई टोटल अगर और वन एट जीरो टू कमाना है वन फोर्टी सिक्स डेज लगेगा। इसी के साथ होता है मेरा formula method complete. I hope सबको समझ में आ गया, I hope सबको समझ में आ गया होगा। And third method is boss boss boss, third method is ICAI का यूनिवर्सल अजम्पशन टेन परसेंट से चेंज कर दो। तो इसमें तो कुछ अपने को दिमाग लगाना ही है। So change factor by ten percent, और यूजुअली मैंने देखा है वो लोग एडवर्स से चेंज करता है institute. So change ten, change factor by ten percent adverse, sales price hundred है, टेन परसेंट एडवर्स तो नाइनटी करो, बाकी सब will remain same. Variable cost fifty है, चेंज बाय टेन परसेंट, ten percent adverse तो फिफ्टी का फिफ्टी फाइव हो गया, बाकी सब फैक्टर रिमेन सेम। बस यूज करके हो गया तुम्हारा आंसर। एंड इसी के साथ मेरा सेंसिटिविटी कंप्लीट हो जाता है। ये आईसीएआई असम्पशन है, ये आईसीएआई असम्पशन है। आप लोग नोट करोगे कि आईसीएआई ने सब समझ में जहां पे कुछ नहीं बोला है ऐसे उन्होंने सम को सॉल्व किया है। गाइस विद this एक बात मैं आपको बता दूं, अपना सेंसिटिविटी होता है कंप्लीट। एंड अब अपन लोग चल रहे हैं अपने नेक्स्ट अदर टेक्निक के ऊपर, and that basically is called as the scenario analysis, which is the easiest. ये तो भाई एकदम ऐसा बचकांड है, कहां अपना सेंसिटिविटी कहां सिनेरियो, एकदम इजी। अब सिनेरियो एनालिसिस में क्या होगा कि आपको तीन सिनेरियोज के हिसाब से प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करना है। क्या है वो तीन scenarios? Worst case, most likely, best case. अब बाकी अपना प्रोबेबिलिटी मेथड जो आता है ना वही है। तो ये देखो वर्स्ट केस में क्या होगा, मेरा जो कैश फ्लो है उसको मैं प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करते जा रहा हूं, और उसका फिर मैं डिस्काउंटिंग फैक्टर कर लूंगा। I will come to know what exactly is its net present value. अरे प्रोबेबिलिटी क्या बोल रहा हूं यार, डिस्काउंटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई कर लूंगा and I will get its present value, right. So अभी देखो तुम लोग देखोगे तो वर्स्ट केस में ईयर वन में फोर फिफ्टी है, ओके। ईयर टू में वर्स्ट केस हुआ तो ये होगा, वर्स्ट केस हुआ तो ये थ्री होगा। मैं इसको डिस्काउंट कर दूंगा, मुझे पता जाएगा वर्स्ट केस में मेरा NPV एक सौ दस नेगेटिव आएगा, सिंपल। बेस्ट केस में, बेस्ट केस में देखो एक है मोस्ट लाइकली और ये बेस्ट केस। सो बेस्ट वाला जो केस है ना बेटा, उसमें आपको NPV आ जाएगा 311.85। इसमें तो सब एकदम देखो मतलब टॉप क्लास वाला है, उसको मैं डिस्काउंट कर दूंगा। एंड फिर मोस्ट लाइकली केस है। अब एग्जामिनर आपको क्वेश्चन में बोलेगा take the first year as worst case, take the second year as most likely, take the third year as best. आपको पता है क्या करना है। आपको वो बोलेगा assume the scenario is worst case in all situation in the total scenario, तो आपको वर्स्ट केस ले लेना है। हो गया सिनेरियो। तो सिनेरियो में जो आपको सिनेरियो दिया है बस उस हिसाब से चलना है and that's how you will get your answers. Are we clear everybody? So यहाँ पे अपने को देखना है कि भाई देखो यहाँ पे बोला है फर्स्ट केस में मोस्ट लाइकली, सेकंड वाला जो सिचुएशन है वो भी मोस्ट लाइकली, पर थर्ड वाला जो सिचुएशन है इसमें वर्स्ट केस लिया है। तो उसने बोला फर्स्ट ईयर में मोस्ट लाइकली जैसा होगा, सेकंड ईयर में मोस्ट लाइकली जैसा होगा, थर्ड ईयर में वर्स्ट जैसा होगा। उस हिसाब से मैंने मेरा NPV कैलकुलेट कर दिया। चलो आ गया मेरा आंसर। इसी के साथ सिनेरियो एनालिसिस कंप्लीट। एंड अब अपन लोग चल रहे हैं अपने नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के ऊपर, which is called as the simulation analysis. Worst and आना ही नहीं चाहिए कभी एग्जाम में, मेरे हिसाब से आएगा भी नहीं, बट करना पड़ेगा, ये अपना फर्ज है। Let's start. चलो ये सिमुलेशन सिस्टम को भी कर लेते हैं। इसको मैं खाली आप लोगों के साथ एक एग्जांपल शेयर करता हूं, बस उसी को आप लोगों को यूज करना है। और एग्जाम में भी मैं बोल रहा हूं ये नहीं आएगा, अगर कोई एग्जामिनर सेंसिबल है तो फिर तुम बोलोगे सर आईसीएआई का कोई भरोसा नहीं है, तो चलो करवा देता हूं। सो, अब अपन लोग आ रहे हैं सिमुलेशन के ऊपर एंड ये जो सिमुलेशन है इसको भी मैं तुम लोग को समझा देता हूं एक एग्जाम्पल के साथ। अब अगर तुम लोग नोट करोगे ना तो अपने पास एक क्वेश्चन है यहाँ पे जो आईसीएआई मॉड्यूल का क्वेश्चन है। अब वो आपको हमेशा क्वेश्चन में याद रखना, एक दो फैक्टर देगा और उसका प्रोबेबिलिटी देगा। आपको हमेशा उस फैक्टर का प्रोबेबिलिटी, क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी और एक रेंज निकालना है। सर कुछ नहीं समझे क्या होता है क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी, क्या होता है रेंज, मैं आपको बताता हूँ, don't worry. तो अब यहाँ पे से फॉर एग्जांपल मेरे पास है कैश इनफ्लो दस हजार रुपए है, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस। So I will write ten K, fifteen, twenty, twenty five, thirty, thirty five and forty, बराबर है, ठीक है सर, डन। अब इसके अंदर कुछ प्रोबेबिलिटीज दी हुई है, सो वो अपने को लिख देना है प्रोबेबिलिटी से zero point zero two, zero three, fifteen, fifteen. So मैंने लिख दिया प्रोबेबिलिटी। अब हर सम को एक ही तरीके से करना है जो अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, don't worry. हर सम को thirty, twenty, fifteen, so thirty, twenty, fifteen, always the total will be one, always the total will be one. चलो तो ये प्रोबेबिलिटी आ गया। ये तो क्वेश्चन में दिया इतना, आपको हमेशा बाय डिफॉल्ट दो चीजें कैलकुलेट करनी है, एक होता है क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी और दूसरा होता है रेंज।
तो यहाँ पे देखो क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी आप कैसे कैलकुलेट करते हो ये मैं आप लोगों को बता रहा हूं, ध्यान से समझना। पहले है ना ऑपरेशन रिसर्च हुआ करता था उसमें था ये, इसलिए मेरा इतना ग्रिप है इस पे। क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी इज 0.02, चलो ये तो क्यूमुलेटिव कोई भी चीज आपको पता ही होगी। फिर ये इधर ऐड होके हो जाता है 0.05, ये ऐड होके हो जाता है 0.20, ये ऐड होके हो जाता है 0.35, ऐड होके 0.65, ऐड होके 0.85, ऐड होके 1.00। बट जब आप रेंज बनाते हो हमेशा ध्यान रखना, range will always be of two digit, because जो आपके रैंडम नंबर्स होते हैं सिमुलेशन में they are of two digits. तो अगर मेरे को रेंज रखना है ना तो this will always end at 99, but it will always start at 00। तो आपका जो क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी का लास्ट नंबर है ना उसमें माइनस वन डालने का, ये हो गया मेरा पहला। फिर बाद में ये इधर जो मेरा 5 है ना इसका माइनस वन डालने का, ये हो गया मेरा 0 1, ये हो गया मेरा 4, तो इधर मेरा आ जाएगा 0 2, समझे क्या। फिर बाद में इधर आ गया मेरा माइनस वन, तो ये हो गया 19, अब 0 5, समझे हो क्या। लास्ट का देखो ना डिजिट है ना माइनस वन कर देने का, तो 35 है, माइनस वन का है तो कितना हो जाएगा सर 34, माइनस वन करेगा तो कितना हो जाएगा 64, सर ये 85 है, माइनस वन करेगा तो कितना हो जाएगा सर 84, 100 का माइनस वन करेगा तो 99 होएगा ना भाई, यस। अब आगे 19 के बाद इधर क्या आएगा 20, 34 के बाद इधर क्या आएगा सर 35, 64 के बाद इधर क्या आएगा सर 65, 84 के बाद इधर क्या आएगा 85। अब अंदर गिन लो। अब यहाँ पे देखो क्या बोला है प्रोबेबिलिटी, लॉजिकली बता देता हूँ, इधर लिखा है 15, तो 85 टू 99 में 15 डिजिट आते हैं क्या? यस, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, हो गया 15। कोई भी पिकअप कर लो तुम लोग, कोई भी पिकअप कर लो, समझो यहाँ पे ये 3 है, सो 2 टू 4 में 3 आना चाहिए, 2 3 4, समझे क्या तुम लोग? से 20 टू 34 में 15 है, करो 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, बोले तो पब्लिक डन एंड डस्टेड, समझ में आ गया एवरीबॉडी? यस सर। सो इसको बोलते हैं सिमुलेशन टेक्निक। सर ये तो हम लोग ने समझ लिया कि अपने को 3 स्टेप फॉलो करना है। वेरी गुड। क्या है पहला स्टेप? सर प्रोबेबिलिटी निकालो, फिर उसका सर क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी निकालो, उसके बेसिस पे रेंज निकालो। ध्यान रखने का क्यूमुलेटिव में ऐड करने का, रेंज में वो माइनस वन करने का लास्ट वाले का, समझ में आ गया? यस सर। अब सर इसको सॉल्व कैसे करना है, आओ मैं आपको बताता हूँ। अब मेरा एक बार रेंज आ गया, उसके बाद में देखो ना क्वेश्चन है ना आपको रैंडम नंबर देगा, क्वेश्चन है ना आपको यहाँ पे रैंडम नंबर देगा, तो रैंडम नंबर आपको दिख रहा होगा यहाँ पे 53, उस ये देखो इधर आपको दिख रहा होगा रैंडम नंबर 53, उसी के नीचे एक रैंडम नंबर आपको दिखेगा 97।
सो, अब अगर इधर मेरा 53 और उसके नीचे 97 नंबर है, एनुअल कैश फ्लो के लिए 53 लेने का, 53 आपको दिख रहा है कहीं पे, दिखेगा दिखेगा दिखेगा, ये देखो इधर, क्या ना इससे 53 यहाँ पे फॉल करता है, बोलो ना पब्लिक, क्या ना इस 3 से 53 यहाँ पे फॉल करता है, 53 का मतलब क्या ना इससे ये मेरा इधर 30,000 आया, यस सर, सो मेरा पहला आ जाएगा 30,000 कैश फ्लोज, समझे। फिर बाद में देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या बोला है सर, रैंडम नंबर कैसे लेना है, वो देखो इधर जो दिखा है ना वैसे ही लेना है आपको। 53 के बाद सर 47 नहीं ले सकते, नहीं, इंस्टीट्यूट ने ऐसे लिया है तो ऐसे ही लेने का, डेलनाज ने कहा ना, तो 53 के बाद क्या है 97। अब अपने को जाने का के प्रोजेक्ट लाइफ में 97 कहाँ पे फॉल करता है सर, 97 यहाँ पे फॉल कर रहा है, मतलब कितना है वो सर 9 इयर्स, दिख रहा है क्या तुम लोगों को 9 इयर्स, सो 53,000 30,000 फॉर 9 इयर्स। अब डिस्काउंटिंग फैक्टर है 10%, वो क्वेश्चन में देखो यहाँ पे दिया हुआ है कि डिस्काउंटिंग फैक्टर is 10%, बस तो 9 इयर्स 10%, सो 1 डिवाइड बाय 1.1, इसको 9 बार करो तो तुम लोग को इधर मिल जाएगा present value annuity factor, and then you will get the NPV based on this, then you will get the NPV based on this. Second random number के ऊपर आ जाओ तो सेकंड रैंडम नंबर क्या है बेटा, सेकंड रैंडम नंबर क्या है, तो सेकंड रैंडम नंबर है 66 एंड 99। अपने को इधर जाने का देखने का 66 कहाँ पे है रे, 66 सर 35,000 पे है, यहाँ पे देख लो 35,000। 99 देख लो कहाँ पे है सर, 99 10 पे होगा, 99 सर 10 पे है, हो गया, ये आपका 10 है, इसका भी NPV निकाल लो, 10, 10% 10 इयर्स, 10 इयर्स कहाँ से आया, यहाँ से आया, बस निकालते जाओ एंड आपको जो 10 रैंडम नंबर्स है उसका प्रोजेक्ट लाइफ मिल जाएगा। एकदम रैंडम वे है सिमुलेशन, I hope समझ में आ गया होगा, बस इतना ही समझना है, इसके आगे कोई करके मतलब नहीं है। फिर बाद में आ जाता है Decision Tree के ऊपर। Decision Tree is a very interesting concept because यहाँ पे आपको एक पूरा ट्री डायग्राम बनाना होता है और इसके लिए मैं आप लोगों के साथ एक एग्जांपल ही डिस्कस करता हूं ताकि चीजें समझ में आ जाए आप लोगों को फटाक से। तो मैंने क्या किया है, एग्जांपल लिया है आप लोगों के लिए मास्टर सम में क्वेश्चन नंबर 1। इसका Decision Tree अगर अपन लोग ने बनाना सीख लिया ना, आप समझ जाओ अपना Decision Tree हो गया। इसके अंदर Decision Tree बनाना भी है, इसके अंदर जॉइंट प्रोबेबिलिटी का भी कॉन्सेप्ट है, फटाफट सब चीजें समझ में आ जाएगी। सबसे पहले Decision Tree में क्या होता है, जो आपको क्वेश्चन बोल रहा है ना उसके बेसिस पे प्रोबेबिलिटी टेबल बनाते जाना है इन अ डायग्रामेटिक फॉर्मेट। आओ बताता हूं, let's read. A firm has an investment proposal requiring an outlay of 80,000। तो पहला मेरा सीन स्टार्ट हुआ, 80,000 का cash outlay. The investment proposal is expected to have 2 years economic life with zero no salvage value. In year 1 there is 0.5 probability that cash inflow after tax will be 50,000. So अभी देखो 80,000 का कैश आउटफ्लो, पहले साल में 40% प्रोबेबिलिटी है दैट 50,000 का इनकम आएगा, 60% प्रोबेबिलिटी है दैट 60,000 आएगा। दूसरे साल में अगर 50,000 आया तो नेक्स्ट ईयर में सेकेंड ईयर में 24, 32, 44 आएगा और उसका प्रोबेबिलिटी दिया है एंड 60,000 उसका 50, 60 एंड 40 दिया उसका प्रोबेबिलिटी दिया है। इसको अभी अगर देख लो आप लोग सेंसिबली समझ रहे हो तो इसका अगर मेरे को प्रोबेबिलिटी बनाना है, I mean Decision Tree बनाना है, तो मैं कैसे बनाऊंगा आओ बताता हूं। तो what I will do is I will make a Decision Tree based on this. So अब मैं इसका Decision Tree देखो कैसे बनाऊंगा। मैं बोलता हूं कि भाई देखो सबसे पहले कैश फ्लो 80,000 से स्टार्ट हुआ और बोला कि भाई 60% प्रोबेबिलिटी है कि अगर मैंने यहां पे ये इन्वेस्ट किया है तो 40% प्रोबेबिलिटी, सॉरी पहला that inflow will be 50,000। तो इधर लिख लो भाई क्या कि यहां पे लिख लो कि सर 40% प्रोबेबिलिटी है that inflow will be 50,000 and 60% probability है that inflow will be 60,000। मैं नहीं ऐसा क्वेश्चन बोल रहा है। फिर बाद में क्या बोला है, probability assign to cash inflow after tax for the year 2 is कि अगर 50,000 हुआ तो मतलब क्या ना इसे अब मेरा ये इधर फ्रीज हो गया, अब मेरा ये ईयर 1 है, ये मेरा ईयर 1 है, अब मेरा ईयर 2 स्टार्ट होगा। देखो बेटा ईयर 2 क्या बोल रहा है, वो बोल रहा है कि अगर 50,000 हुआ तो तीन चांसेस है। क्या चांसेस है, पहला चांस है कि 24,000, 32,000, 44,000, सो सर 24,000 होगा, बट सर उसका प्रोबेबिलिटी है 0.2। सर 32,000 होगा, सर उसका प्रोबेबिलिटी है 0.3। सर 44,000 होगा, सो उस सर 44,000 होगा, सर उसका प्रोबेबिलिटी है 0.5। समझे? एंड सेम वे मेरा यहां पे 60,000 का भी तीन प्रोबेबिलिटी बनेगा। क्या बनेगा देखो, एक पॉइंट फोर, एक पॉइंट फाइव, एक पॉइंट, एक पॉइंट फोर, एक पॉइंट फाइव एंड एक पॉइंट वन। पॉइंट वन में होने का 60, 50 एंड 40 का चांस बैठता है। 60,000, 50,000 एंड 40,000। ये बन गया मेरा Decision Tree. इजी लगाना, अच्छा लगाना, थोड़ा सा भी तुम लोग का पेपर बड़ा होगा तो वो 60,000 के आगे लेके जाना। तो ये तुम लोग का पूरा ईयर 2 का सीन हो गया बॉस, ये ईयर 2 का सीन हो गया, ये ईयर 2 का सीन हो गया बस। तो देखो इसमें कोई ऐसा थंब रूल नहीं है, बट ध्यान रखना है जैसा जैसा क्वेश्चन बोलते जा रहा है वैसा वैसा आपको प्रोसीड करते जाना है। अब ये तो हुआ पहला part which is calculation of making of Decision Tree. अब वो आपको दूसरा पार्ट में बोलेगा कि बॉस इसका NPV भी कैलकुलेट करके बताओ, तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। इसमें आपको अभी देखना है कि आपके टोटल कितने पाथ्स बन रहे हैं फ्रॉम एंड आपको पीछे आना है। तो टोटल अगर आप लोग नोट करोगे ना तो 1 2 3 4 5 6, 6 पाथ्स बन रहे हैं मेरे। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा बस 1 2 3 4 5 6 पाथ बन रहे हैं मेरे। क्या है मेरा, अ, पहले पाथ का सीन कि भाई मेरा पहला cash flow in year 1 होगा 50,000। अगर ये हुआ तो मेरा कैश फ्लो इन ईयर 1 होगा Twenty four thousand in year two होगा, सॉरी ट्वेंटी फोर थाउजेंड। और इन दोनों का जॉइंट प्रोबेबिलिटी कितना है, तो देखो फिफ्टी थाउजेंड होने का चांसेस है पॉइंट फोर। मैं नहीं क्वेश्चन बोल रहा है, सब आपके सामने देखो डायग्राम में सब अवेलेबल है बॉस, Decision Tree समझ रहे हो। दूसरा ट्वेंटी फोर थाउजेंड होने का प्रोबेबिलिटी कितना है सर, पॉइंट टू है सर। सो यहाँ पे, यहाँ पे मैं बोलता हूं कि मेरा टोटल प्रोबेबिलिटी हो गया point four into point two and that is point zero eight, point zero eight. समझ में आई बात एकदम अच्छी तरह से सर, समझ लो बात को। फिर बाद में मैं कहानी को और आगे बढ़ाऊंगा। जब मैं कहानी को और आगे बढ़ाऊंगा तो मैं देखूंगा कि भाई सेकंड पाथ में क्या सीन है। तो again sir cash flow in year one year chances है पॉइंट फोर, बट फिर यहाँ पे चांसेस है थर्टी टू थाउजेंड। ये थर्टी टू होने का चांसेस कितना है, point three. So point four into point three हो गया पॉइंट वन टू। बस ऐसे ही करते जाना है। इसे मैं ईयर फाइव रैंडमली लेता हूँ। सो इसमें ईयर फाइव में सिक्सटी थाउजेंड का मेरा प्रोबेबिलिटी है, बट कितना प्रोबेबिलिटी है, पॉइंट सिक्स का प्रोबेबिलिटी है, एंड दूसरा है फिफ्टी थाउजेंड। सो ये फिफ्टी थाउजेंड का एंड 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 इसका प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फाइव, ये हो जाता है मेरा point three point zero point six into point five and this is point three. So मेरा जॉइंट प्रोबेबिलिटीज इस हिसाब से आ जाता है। बस अब इस जॉइंट प्रोबेबिलिटी को स्मार्टली यूज करना है, कैसे वो भी बता देता हूं। तो पहले केस में Decision Tree बना, फिर केस में पाथ्स के साथ जॉइंट प्रोबेबिलिटी बना, लिखवा दूंगा don't worry. अब आ रहा है अपना कैलकुलेशन ऑफ NPV. यहां पे अब आपको क्या करना है, present value of cash inflow निकालना है फर्स्ट सिनारियो का, निकाल लेंगे सर कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर plus present value of cash inflow निकालना है आपको सेकेंड सिनारियो का, अगेन सर निकाल लेंगे कोई प्रॉब्लम नहीं है। इन दोनों में से, हेलो, इन दोनों में से कैश आउटफ्लो को माइनस करना है, मुझे मिल जाएगा NPV. इस NPV का मल्टीप्लाई करेंगे अपन जब जॉइंट प्रोबेबिलिटी के साथ, मुझे मिल जाएगा एक्सपेक्टेड NPV, एक्सपेक्टेड NPV. हे समझी गुड एवरीबॉडी। सो यहाँ पे देखो, इसके लिए आप लोग के साथ ये चीज करवाया है मैंने Decision Tree, ठीक है। So present value of cash inflow पहले सिनारियो का, दूसरे सिनारियो का माइनस कैश आउटफ्लो करो NPV into joint probability. Joint probability कैसे, probability first scenario into probability second scenario. अच्छा, बस इस हिसाब से सम सॉल्व होगा। आओ देखते हैं सम को। पहला पूरा का पूरा मेरा Decision Tree बन गया। अब इन्होंने क्या किया, पाथ्स के पास में ही इमीडिएटली जॉइंट प्रोबेबिलिटी बनानी है, मेरे को एक्सप्लेन करना था इसलिए मैंने अलग से बनाया। अब देखो यहाँ पे ईयर वन का कैश फ्लो और उसको मैंने डिस्काउंट कर दिया, तो present value of year one cash flow first scenario का, फिर present value of second scenario ईयर टू का टोटल कैश इनफ्लो मिल गया आपको, इसमें से कैश आउटफ्लो माइनस किया, पहले वाले का आपको प्रेजेंट वैल्यू मिल गया, उसको आने का चांसेस कितना है 0.08, एक्सपेक्टेड NPV मिल गया, एक्सपेक्टेड NPV मिल गया। बट ये तो पाथ वन का हुआ, ऐसे मेरे पास दो तीन चार पांच छह पाथ है, ये छह के लिए सेम चीज मैं करते गया, फाइनली मुझे एक्सपेक्टेड NPV मिला six double two four, positive है, मैं एक्सेप्ट कर लूंगा, बात खत्म। तो मैंने क्या किया, सबसे पहला काम वापस से आप लोगों के लिए देखो कितना रिवाइज करवा रहा हूं, वापस Decision Tree बनाया, Decision Tree के बाद मेरे को बनाना है एक जॉइंट प्रोबेबिलिटी, उसके बाद में present value of cash inflow निकालना है फर्स्ट सिनारियो का, plus present value of cash inflow निकालना है सेकेंड सिनारियो का, मुझे मिल जाएगा present value of cash inflow minus present value of cash outflow, बराबर है। ये मुझे मिल गया NPV, इसको मैं मल्टीप्लाई कर लूंगा जॉइंट प्रोबेबिलिटी के साथ, मुझे मिल जाएगा एक्सपेक्टेड NPV। छह के छह पाथ का निकालूंगा, टोटल एक्सपेक्टेड NPV मिल जाएगा, अगर पॉजिटिव है accept, otherwise tata bye bye, hasta la vista. But खाली ये Decision Tree के लिए समझ गए। सो, इसी के साथ होता है मेरा Decision Tree कंप्लीट। एंड अब मैं आ रहा हूं ऑलमोस्ट अपने लास्ट कॉन्सेप्ट के ऊपर, जिसका नाम है रिप्लेसमेंट पॉलिसी। ये देखो, ये वाला विद क्वेश्चन तुम लोग का हो गया, क्या क्या फिर बाद में आ जाता है मेरा रिप्लेसमेंट पॉलिसी। आ जाओ, अब इसमें है ना दो चीजें होती है, मैं आपको बताता हूं। एक होता है भाई कि मैं ओल्ड सेल करके नया बाय करूं, ठीक है ना। एक सिस्टम होता है कि भाई sell old machine and buy new, दूसरा भी यही है, बट यहाँ पे मेन फोकस होता है रिप्लेस के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे मेन फोकस होता है रिप्लेस के ऊपर। तो इधर अपन एक कॉन्सेप्ट यूज करते हैं ओआरसी, ऑप्टिमम रिप्लेसमेंट साइकिल, बताऊंगा। फिलहाल फोकस आ जाओ यहाँ पे, let's the game begin, sell old machine and buy new machine. अब इसका कॉन्सेप्ट अपने को यूज करना है, तो देखो इसके लिए एक फॉर्मेट है, बट वो फॉर्मेट अपने को सीधा फॉर्मेट देखेंगे तो समझ में नहीं आएगा। तो इसके लिए what I am doing is, मैं आप लोग को उसको लॉजिकली बता रहा हूं। Sell old machine and buy new, sell old machine and buy new. इसका एक एग्जांपल भी है वैसे अपने, अ, Magic book में, ये रहा। तो ये वो एग्जाम्पल है। तो क्वेश्चन क्यों ऐसा है कि मैं आपको बता देता हूं, एक कंपनी है जिसके पास एग्जिस्टिंग कंप्यूटर सिस्टम है और वो सोच रहा है कि मैं नया खरीदूं। एग्जिस्टिंग कंप्यूटर सिस्टम का कहानी सुनो, original cost 25,000, installed 5 years ago, current market value 5,000, depreciation of the old system was charged with life of 10 years, estimated salvage value nil. इतना कहानी पता चल गया। अब नया Depreciation new system will be charged over five years, उसका कॉस्ट है फिफ्टी थाउजेंड, एस्टिमेटेड सेल्वेज वैल्यू है उसका वन थाउजेंड, उसकी वजह से कॉस्ट सेविंग्स होगा five thousand per year. Increase in sales ten percent of original sales, company का cost of capital ten percent, tax rate thirty percent. Sir अभी हम लोग ने तो सम पढ़ा नहीं, आपने इतना फटाफट पढ़ लिया, डोंट वरी, आपको वो सम पढ़ने की जरूरत भी नहीं है। एंड बस आप लोग मेरे साथ है ना, लॉजिक जो मैं आप लोगों को बताते जा रहा हूं वो समझते जाओ। That's all I want from you all. सबसे पहले अगर मेरे को ओल्ड मशीन बेचनी है, सबसे पहले मेरे को ओल्ड मशीन बेचनी है, तो यहां पे मेरे पास दो सिस्टम होगा, एक और न्यू मशीन खरीदनी है तो मैं पहले यहाँ पे लिख लूंगा न्यू मशीन कॉस्ट। तो मेरा न्यू मशीन कॉस्ट कितना आ गया है, जो क्वेश्चन में दिया हुआ है एज it is वो मेरे को लेना है, एंड that is fifty thousand. देखो क्वेश्चन में अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे लिखा है present cost of the new system, hello, present cost of the new system is rupees fifty thousand, is rupees fifty thousand. तो मैं क्या कर लूंगा, यहाँ पे लिख लूंगा present cost of new system को मैं ले लिया फिफ्टी थाउजेंड। तो मेरा कॉस्ट आ गया सबसे पहले यहाँ पे मैंने यहाँ पे ले लिया भाई फिफ्टी थाउजेंड का मेरा कॉस्ट है। अब मैं क्या कर रहा हूं, जब मैं न्यू मशीन खरीदता हूं तो मैं ओल्ड मशीन को बेचता हूं। अगर मैं ओल्ड मशीन को बेचता हूं तो ओल्ड मशीन कितने में बिकता है, यहां पे देखो दिया हुआ है current market value of old system five thousand, तो मैंने यहां पे लिख दिया सर फाइव थाउजेंड। ये मेरा इनफ्लो है, ये मेरा आउटफ्लो है। डन सर, समझ गया, ये मेरा इनफ्लो है, ये मेरा आउटफ्लो है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिसमें पब्लिक अटकता है एंड that is this, यहां पे ओल्ड मशीन जब मैं सेल करता हूं ना तो मेरे को कुछ टैक्स बेनिफिट भी होता है। इस क्वेश्चन में एटलीस्ट हुआ है, टैक्स लॉस भी हो सकता है। समझना क्या, मेरा जो ये ओल्ड मशीन है, मेरा जो ये ओल्ड मशीन है ना, इसका बुक वैल्यू देखो क्या दिया है, इसका बुक वैल्यू देखो क्या दिया है क्वेश्चन में। तो इसका बुक वैल्यू दिया है, तो देखो original cost of old system is twenty five thousand and it was installed five years ago. So and हाँ, depreciation of the old system was charged with life of ten years. मतलब मैंने इसको पच्चीस हजार में खरीदा था, बराबर है। डेप्रिसिएशन ये लोग बोल रहे हैं पच्चीस हजार डिवाइड बाय टेन इयर्स, मतलब कितना हुआ ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। तो अब twenty five hundred into five years ही हुआ है। सो मतलब, मतलब मेरा book value, current book value कितना हुआ बेटा, मेरा करंट बुक वैल्यू हुआ इसका twenty five thousand minus twelve thousand five hundred which is twelve thousand five hundred. समझे क्या तुम लोग?
यार थोड़ा सा दिमाग लगाओ ना, थोड़ा सा लॉजिक्स को स्ट्रांग रखो तो समझ जाएगा। तो क्या बोलता है ये कि भाई देखो पच्चीस हजार में खरीदा था, तब दस साल के हिसाब से इसको डेप्रिसिएट करना था। दस साल के हिसाब से अगर मैं डेप्रिसिएट करता हूं तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पर ईयर, अभी तक पांच साल ही हुआ है इसको, सो twenty five hundred into five मतलब ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड डेप्रिसिएट हो गया। तो अब करंट बुक वैल्यू बारह हजार पांच सौ का बचा, and at the same time इसका करंट सेलिंग प्राइस कितना है बेटा, इसका करंट सेलिंग प्राइस है फाइव थाउजेंड। आपको बताना है क्या होगा ये, अगर आप बुक्स में साढ़े बारह हजार की चीज को पांच हजार में बेच रहे हो तो आपको क्या हो जाएगा बेटा, आपको हो जाएगा लॉस। कितने का, साढ़े सात हजार का। ये लॉस हुआ उसका कोई बड़ा बात नहीं है क्योंकि ये तो बुक लॉस है, बट इस बुक लॉस की वजह से मुझे टैक्स बेनिफिट मिल जाएगा। So seven thousand five hundred into thirty percent and that is two two five zero. Yes, two two five zero का मेरे को टैक्स बेनिफिट मिल गया है। तो टैक्स बेनिफिट टू टू फाइव जीरो भी मेरे लिए क्या हो गया, एक इनफ्लो के जैसा हो गया, एक इनफ्लो के जैसा हो गया। समझे कि नहीं? देखो याद रखना, कोई भी एक्सपेंस या लॉस होता है तो उससे टैक्स बेनिफिट होता है, कोई भी गेन होता है तो उससे टैक्स का लॉस होता है। यहां पे मेरे को लॉस है, लॉस या एक्सपेंस हुआ तो टैक्स बेनिफिट, गेन हुआ तो टैक्स पे करना पड़ता है तो टैक्स आउटफ्लो। यहाँ पे मेरे को टैक्स का बेनिफिट मिला क्योंकि बुक वैल्यू से कम में मेरा बिक रहा है, लॉस हो गया बुक उसमें, और बुक्स के हिसाब से ही टैक्स का आता है वैल्यू, तो मुझे बैठा बैठा फायदा हो गया। तो ये जो फर्स्ट चीज हुई ना, ये जो फर्स्ट चीज हुई इसकी वजह से पचास हजार आउटफ्लो, तो माइनस फिफ्टी थाउजेंड, बट दो इनफ्लो हो गए, एक पांच हजार का और एक दो हजार दो सौ पचास का। मेरे लिए net cost of new machine बेटा, मेरे लिए net cost of new machine कितना है सर, फिफ्टी थाउजेंड का नेगेटिव, बट सामने seven two five zero, so forty two seven fifty आ जाएगा। Net cost of new machine मेरे लिए कितना हो गया, it is forty two seven fifty. अभी क्लियर एवरीबॉडी, कितना आ गया, forty two seven fifty. Yes, it is forty two seven fifty is the cost of new machine. बोलो रे पब्लिक, समझ में आया गया क्या? अब मैं ये फोर्टी टू सेवन फिफ्टी आपको यहाँ पे दिखाऊंगा क्वेश्चन में, तो आपको समझ आ जाएगा ना पब्लिक। ये रहा देखो फोर्टी टू सेवन फिफ्टी कैसे आया। अब इनका फॉर्मेट अगर तुम देखोगे ना तो तगड़ा है, एकदम भारी है, but now we have made it easier.
हमने बोला नेट कैश आउटफ्लो पहला ले लो। कैसे कैलकुलेट करेंगे बेटा net cash outflow? Cost of new equipment पचास हजार माइनस, अब यहाँ पे माइनस क्या कर रहा है, एक ये inflow market value of old equipment and tax savings from sale. Tax savings from sale कैसे कैलकुलेट करते हैं? Book value of old system is greater than market value, तो फिर बाद में लॉस है, टैक्स बेनिफिट। अदरवाइज उल्टा भी हो सकता है सर, उल्टा भी हो सकता है, तो फिर आपका टैक्स पेबल आ जाएगा, तो वो आउटफ्लो की तरह गिनाएगा। स्टेप वन एकदम क्लियर सर, कोई टेंशन नहीं है। स्टेप टू क्या है पता है क्या? स्टेप टू ये है कि भाई न्यू मशीन लेने की वजह से मुझे कोई फायदा हुआ क्या? हाँ, कहना है से मेरा, अ, सेल्स इंक्रीज हो जाएगा। सीधी सी बात है, पहले मेरा अगर ओल्ड मशीन पचास हजार यूनिट बनाता था, अब ये सिक्सटी थाउजेंड यूनिट बनाएगा तो मेरा सेल्स बढ़ गया। तो कितना सेल्स बढ़ा, कितना वेरिएबल कॉस्ट कम हुआ, इन शॉर्ट कितना मेरे को फायदा हुआ है, कितना मेरे को नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स आया है। फिर ये मेरा डेप्रीसिएशन का भी इंपैक्ट आएगा, डेप्रीसिएशन भी बढ़ जाएगा क्योंकि न्यू मशीन नया खरीदा है तो उसका नया ज्यादा कॉस्ट है, तो उसका डेप्रीसिएशन ज्यादा है as compare to the old machine. तो ये सब मेरी चीजें बढ़ गई, इसकी वजह से आ जाता है मेरा नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स। इसमें से मैं टैक्स माइनस करूंगा, मुझे मिल जाएगा net profit after tax, but मैं यहाँ पे डेप्रीसिएशन एड बैक कर देता हूं तो मुझे मिल जाता है नेट कैश इनफ्लो। बस ध्यान में रखना है यहाँ पे, ये जो मैं net cash inflow find out कर रहा हूं ना, this is going to be the change in net cash inflow. मतलब कितना एडिशनल हुआ है, सेल्स कितने से बढ़ा है, डिफरेंशियल सेल्स कितना बढ़ा है मेरा बॉस, डिफरेंशियल वेरिएबल कॉस्ट कितना बढ़ा है, डेप्रीसिएशन कितना बढ़ा है, वो मेरे को देखना है। सो, सो अगर मेरा यहाँ पे मैं बोलता हूं कि भाई, अ, से सेल्स भी बढ़ा है सर, वेरिएबल कॉस्ट भी बढ़ा है, तो डिफरेंशियल सेल्स कितना बढ़ा, वेरिएबल कॉस्ट कितना बढ़ा, डेप्रीसिएशन कितना बढ़ा, तो मेरा नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना बढ़ा। इसके ऊपर टैक्स करने के बाद add back that depreciation, we will get the net cash inflow. Multiply करेंगे Present value annuity factor के साथ, अपने को मिल जाएगा न्यू मशीन से मेरे को कितना present value of cash inflow आया। समझे क्या? आओ इधर देखते हैं अपन लोग, आओ आओ देखो, चेंज इन सेल्स, मेरा सेल्स कितना बढ़ा पता है क्या आपको? टेन परसेंट से मेरा सेल्स बढ़ा। ऐसा मैं नहीं क्वेश्चन बोल रहा है, ऐसा मैं नहीं क्वेश्चन बोल रहा, ये देखो, ये देखो, increase in sales ten percent of one lakh, समझे? यस सर, समझ में आ गया। फिर एस्टिमेटेड कॉस्ट सेविंग्स, तो मेरा वेरिएबल कॉस्ट भी सेव हो गया, आओ वो भी देख लेते हैं। तो मेरा वेरिएबल कॉस्ट भी सेव हो गया, सो ये मेरा और सेविंग्स हो गया। तो दस हजार भी बढ़ा, पांच हजार भी बढ़ा, बट डेप्रीसिएशन, डेप्रीसिएशन भी बढ़ गया, तो वो तो मेरा कॉस्ट बढ़ गया, तो उतना माइनस। तो पहले देखो नया मशीन है पचास हजार का, उसमें से एक हजार salvage value divide by five years उसका इफेक्टिव लाइफ है, तो अभी का मेरा करंट डेप्रीसिएशन आएगा forty nine thousand divide by five which is nine thousand eight hundred. पहले मेरा ऑलरेडी डेप्रीसिएशन टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का था ही, तो अब मेरा nine thousand eight hundred minus two thousand five hundred, can I say seven thousand three hundred का डेप्रीसिएशन अब मेरा बढ़ गया है। सो, मैं क्या बोलूँगा यहाँ पे कि बॉस आ, मेरा सेल्स कितने से बढ़ा है, मेरा वेरिएबल कॉस्ट कितने से बढ़ा है एंड सामने मेरा डेप्रीसिएशन भी कितना बढ़ा है, तो उतना मैंने माइनस कर दिया। Are we clear everyone? समझ में आ गया? अब इसके बेसिस पे मुझे टैक्स बेनिफिट हो रहा है और फिर एज यूजुअल अपन लोग जो net cash inflow find out करने के लिए अपन लोग क्या कर देते हैं, एड बैक डेप्रीसिएशन कर देते हैं। वैसे ही यहाँ पे मैं भी एड बैक डेप्रीसिएशन कर दूँगा, वैसे ही मैं भी एड बैक डेप्रीसिएशन कर दूँगा। कितना? वही 49,000 divide by 5 minus 2,500 divide by 10 which is 7,300। तो वो तो अपना वही सिस्टम है यार, जितना डेप्रीसिएशन यहाँ पे माइनस किया है उतना एड बैक कर दिया, मेरे को मिल गया नेट कैश इनफ्लो। ये जो नेट कैश इनफ्लो है इसको present value annuity factor plus salvage value, ये याद रखना, ये सेल्वेज वैल्यू है ना, हिडन एडजस्टमेंट के जैसा है बॉस। ये सेल्वेज वैल्यू को मैंने एड बैक कर दिया, मुझे मिल गया फाइनली मेरा present value of benefit minus present value of cost, मुझे मिल गया नेट प्रेजेंट वैल्यू, पॉजिटिव है, we will accept the proposal. दो चीजें ध्यान में रखनी है, एक नेट कॉस्ट, बट वो नेट कॉस्ट के लिए ध्यान में रखना है अपने को मेरा फॉर्मेट क्या है वो कि भाई नया मशीन खरीदने का आउटफ्लो, ओल्ड मशीन बेचेंगे उसका इनफ्लो, ओल्ड मशीन बेचेंगे उसका या तो टैक्स बेनिफिट या टैक्स पे में पेबल आएगा, वो इनफैक्ट दे देने का है। दूसरा जो बेनिफिट मिलने वाला है न्यू मशीन का, सेल्स इंक्रीज हुआ, वेरिएबल कॉस्ट कम हुआ, डेप्रिसिएशन इंक्रीज हुआ, उस सब का tax benefit, add back depreciation, cash inflow आ गया, प्रेजेंट वैल्यू एनुइटी फैक्टर से करो एंड आपका काम हो गया, डन। तो ये हो गया मेरा रिप्लेसमेंट पॉलिसी का एक जरिया। और दूसरा जो मेथड है that is called as the ORC, जिसको बोलते हैं ऑप्टिमम रिप्लेसमेंट साइकिल। अब मेरे पास यहाँ पे एक एग्जांपल है, उसी के थ्रू मैं आप लोगों को करवा दूँगा, एकदम मस्त में समझ जाएगा। तो ये मेरे को क्या बोलता है पता है क्या, कि भाई देखो अगर मैं आज का आज ही मशीन खरीदता हूँ तो मुझे 4 लाख रुपए लग जाएँगे। अगर मैं आज का आज ही मशीन खरीदता हूँ, टैक्सी खरीदता हूँ तो मेरे को 4 लाख लग जाएँगे। एक साल के बाद अगर मैंने इसको बेचा तो एक साल के बाद बेचने के लिए मेरा ऑपरेटिंग कॉस्ट लग रहा है 1,80,000। एक साल के बाद बेचूँगा तो मेरा रीसेल आ रहा है 2,80,000। अब इसका इंपैक्ट, अब ये 1,80,000 एक साल बाद खर्चा होने वाला है, उसको प्रेजेंट वैल्यू पे ले आओ। 2,80,000 जो रीसेल है उसको भी मैं एक साल बाद बेचने वाला हूँ, उसको प्रेजेंट वैल्यू पे ले आओ। अब प्रेजेंट वैल्यू पे मेरे को एक साल बाद इतना पैसा नेट आएगा जाएगा, प्लस 4 लाख अगर मैं आज का आज ही इसको खरीदता हूँ तो टोटल इंपैक्ट क्या आता है 3,09,100, अगर आज के वैल्यू के हिसाब से मैं कर लेता हूँ तो। अगर 2 साल बाद करता हूँ तो 2 साल बाद मेरे 2 साल तक मेरा 1,80,000 का खर्चा, 2,10,000 का खर्चा एंड 2,30,000 का रीसेल। अब इन दोनों को तो मैंने क्या किया है ना, यहाँ पे ऑफसेट कर दिया है भाई 2,10,000 का खर्चा, 2,30,000 का इनफ्लो, तो नेट मेरे लिए हो गया 20,000 का इनफ्लो। तो ये 20,000 का इधर मेरा इनफ्लो आ गया। कैसे सर?
दो लाख दस हजार का खर्चा हुआ पर दो लाख तीस हजार मिल भी गया, तो वो इधर मैंने इंपैक्ट दे दिया। एंड वन लाख एटी थाउजेंड का भी खर्चा हुआ होगा, क्योंकि दो साल बात कर रहा हूं मैं, तो एक साल का खर्चा, दूसरे साल का खर्चा और दूसरे साल पे जो रीसेल मिलने वाली हूं, समझे क्या ए भाई, समझे क्या? तो ये मेरा इन अ नटशेल दो साल के बाद का इंपैक्ट आएगा, तो उसको मैं आज प्रेजेंट वैल्यू पे लेके आ रहा हूं। तो एक लाख अस्सी हजार एक साल बाद खर्चा करूंगा, उसको प्रेजेंट वैल्यू पे ले आया। बीस हजार मेरा नेट इनफ्लो आ रहा है दो साल के बाद, उसको प्रेजेंट वैल्यू पे ले आया। तो आज का वैल्यू मेरा हो गया minus one eighty into point nine O nine plus twenty into point eight two six. और आज ही मैं इसको खरीद लूंगा नए वाले मशीन को, तो उसका तो मेरे को आज का चार लाख रुपए देना पड़ेगा। नेट दो साल के बाद मेरा क्या इंपैक्ट आया, five lakh forty seven one hundred. दो साल यूज करके five forty seven one hundred, एक साल यूज करके three lakh nine thousand one hundred. तो दो साल यूज करके अगर five nine five lakh nine thousand one hundred है तो एक साल का कितना आया उसको डिवाइड बाय टू कर दूंगा। बट यहाँ पे डिवाइड बाय टू ना करके we have to divide it by the present value annuity factor. यहाँ पे एक साल को यूज करके कर दिया तो इसको कर देंगे divide by present value annuity factor of one. तीन साल के बाद वाले का आएगा divide by present value annuity factor of three. But याद रखना तीन साल में मेरे कॉस्ट तीनों साल के लगेंगे, इनफ्लो जो रीसेल है वो खाली मेरे को लास्ट ईयर का है। देखो one lakh eighty thousand, two lakh ten thousand and last में मेरा ये सेवेंटी थाउजेंड, इन दोनों को नेट ऑफ करके आ गया। And this basically is called as E A C या ऑप्टिमम रिप्लेसमेंट साइकिल। सो ये है मेरा last formula ORC find out करने के लिए मेरे को यूज करना पड़ता है ईएसी, ठीक है, which is present value of cash outflow of cash outflow. इसमें तो नेट है ना, कैश आउटफ्लो ही होने वाला है, वो बात बहुत क्लियर है, वो बात बहुत क्लियर है। Divide by present value annuity factor number of years, number of years. Hey समझ गए एवरीबॉडी, बोलो रे, बोलते क्यों नहीं? डन। सो ये आ जाता है मेरा optimum replacement cycle equated annual cost, जिसका इक्वेटेड एनुअल कॉस्ट कम है, कॉस्ट कभी भी कम चाहिए, that is what we will choose in our example. In our example it was in the year two, हमने चूज कर लिया कि भाई सेकेंड ईयर में हम रिप्लेसमेंट करते जाएंगे, वो हमारे लिए बेनिफिशियल रहेगा। कैन गाइस, इसी के साथ कैन I से मेरे सारे के सारे, हे सारे के सारे फॉर्मूलाज डन हो गए, right? And that is where मैंने आप लोगों को जितने भी फॉर्मूलाज बताए हैं वो देखो मैंने एक साथ उसको लिख लिया है यहाँ पे, तो वो आप सब यहाँ पे गो थ्रू कर सकते हो। ये देखो Check it out. Formulas, NPV क्या आएगा इसमें? Selling price, variable cost, fixed cost, EBDT, फिर tax, add back depreciation, cash inflow वाला, रियल नॉमिनल, अपने को अभी वो पता चल गया है भाई, with inflation without inflation, probability वाला, फिर Variance, फिर Standard Deviation, Coefficient of Variance, Risk Adjusted Discount Rate, certainty equivalent, Sensitivity Analysis में तीन मेथड। वाओ, एवरीथिंग डन। अब मैं आपको ओपन करके दिखाऊंगा। यस, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, ये देखो। अब आप इसमें से कोई भी क्वेश्चन उठाओ, सारे क्वेश्चन के ऊपर सारे कॉन्सेप्ट अपने क्लियर है। कोई भी सम अब आप सॉल्व कर लो, मैं आप लोगों के साथ आपके पीछे खड़ा हूं। You will be able to solve all questions, you will be able to solve all the questions. समझ रहे हो? So concept wise we are thoroughly done. ये सारा प्रैक्टिकल क्वेश्चन का अब आप लोग आराम से सॉल्व कर सकते हो। बस एक चीज है अब जो मैं आप लोगों को लास्ट में एनएचकेस करवाने वाला था। चलो let's do that and we will be done. क्या बोलता है पब्लिक, कैसा रहा सेशन बता दे रहा हूं। यस, चलो अब मेरे लास्ट चीज पे आ जाते हैं अपन। And this concept is called as Standard Deviation का Present वैल्यू। वाह सर, क्या नाम बोला भाई। अपन लोग ने कैश इनफ्लो का Present वैल्यू तो सुना है, कैश इनफ्लो सुनो ना, तुम लोग ने कैश इनफ्लो हो गई, तुम लोग ने कैश इनफ्लो का Present वैल्यू तो सुना है। कैसे निकालते हैं कैश इनफ्लो का Present वैल्यू? कहना इसे सर ये तो कितना सिंपल है, जो भी कैश इनफ्लो है उसको वन प्लस डिस्काउंटिंग फैक्टर से किया तो आ गया। सर ये फर्स्ट ईयर का है, समझो कैश इनफ्लो सर ये दूसरे ईयर का मेरे को मिला, मैं कर दूंगा one plus discounting and raise to two. तो कोई भी चीज को अगर उसको Present वैल्यू पे लाना है तो उसको डिस्काउंटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करते हैं पब्लिक, बराबर है। सो कैश इनफ्लो को मेरे को अगर Present वैल्यू पे निकालना है तो मैं Present वैल्यू पे लाने के लिए डिस्काउंटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई किया, एकदम सही। अब अगर मैं आपको पूछता हूं, अब अगर मैं आपको पूछता हूं कि भाई मुझे अगर Standard Deviation का Present वैल्यू चाहिए तो सर ऐसा भी होता है? हाँ होता है ना, इंस्टीट्यूट के क्वेश्चन में हुआ है। सो मेरे को अगर Standard Deviation का Present वैल्यू चाहिए तो, मेरे को अगर Variance का Present वैल्यू चाहिए तो सर आ सकता है क्या? Well the answer is yes. चलो आ जाओ, Standard Deviation का Present वैल्यू खाली मैं आप लोगों को पहले बता देता हूं क्या होता है। सेम लॉजिक वही रहेगा भाई, कोई भी चीज को Present वैल्यू पे कैसे लेकर आएंगे, तो से फॉर एग्जांपल मेरा है 36 को मेरे को इसको Present वैल्यू पे लेकर आना है तो मैं कर देगा इसको discounting factor raise to 1। से नेक्स्ट ईयर गया से 54, का Standard Deviation है ये वन का, Standard Deviation है ये सेकंड का। So one plus discounting factor raise to two. और, और एक ले लो sir, eighty one Standard Deviation third year का upon one plus discounting factor raise to, correct, it will be three. तो एफ ए करते करते we will get the Standard Deviation का Present वैल्यू। इसमें कोई प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। अगेन लॉजिक के लिए अपन लोग ने किया। अब मेरे को फाइंड आउट करना है सपोज इसका Variance, Variance का Present वैल्यू, तो मैं क्या करूँगा? तो देखो यूजुअली ये तो क्या हो जाता है, अपन लोग कहना है इसे Variance बेटा is equal to Standard Deviation का स्क्वायर, ये चीज तो अपन सबको पता ही है। तो अब यहाँ पे मेरा से फॉर एग्जांपल Standard Deviation है ये, से मेरा ये Standard Deviation है upon one plus discounting factor दिया है, कहना इससे इसका स्क्वायर कर देंगे हम, प्लस कहना इससे मेरा अगर Standard Deviation टू है जो भी है upon one plus discounting factor इसका स्क्वायर कर देंगे हम, बराबर है सर। प्लस से Standard Deviation थ्री है, नीचे लिखो भाई, से Standard Deviation थ्री है, बराबर है, इसका one plus discounting factor square, इसका स्क्वायर कर देंगे अपन, ये थर्ड ईयर का है, सॉरी हाँ ये थर्ड ईयर का है, इसका स्क्वायर कर देंगे अपन। सो, सो Variance कैलकुलेट करना है मेरे को, तो खाली इसको ओपन करो बेटा, इसको ओपन करो। चलो इसको मैं नेक्स्ट पेज पे भी लिख लेता हूँ सो that अपन कॉमन पाथ पे रहे। हम्म। अब मैं इसको अगर ओपन करता हूँ, हेलो, अब अगर मैं इसको ओपन करता हूँ तो क्या हो जाएगा पता है, Standard Deviation वन का square upon one plus discounting factor. ध्यान रखना आप लोग का बेसिक्स अगर मैथमेटिक्स का स्ट्रांग है तो ये वन है और ये टू है, तो ये वन इंटू टू हो जाता है। क्या आपको पता है ये बेसिक? जी हाँ। इसके बाद में आ जाता है अपन सेकंड, अ, इसके ऊपर, so it will be Standard Deviation two का square upon one plus discounting factor. अभी बेटा यहाँ पे टू था, अब ये हो जाएगा टू इंटू टू, ये जो टू है ये इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, एंड तीसरा वाला आ जाएगा Standard Deviation थ्री का स्क्वायर जो भी है वन प्लस डिस्काउंटिंग फैक्टर, ये भी ठीक है, दर raise to three again multiply by two.
हे समझी गुडू, गॉट इट गाइस। तो जो भी आपका ईयर ऑफ डिस्काउंटिंग फैक्टर होगा मल्टीप्लाई बाय टू कर देना है जब मैं Variance कैलकुलेट कर रहा हूं, जब मैं Variance कैलकुलेट कर रहा हूं। बस इसको प्यार से कहते हैं Hillers Model. अगर आप लोग के पास मेरी ऑप्टिमाइज्ड है देन इन दैट केस इसमें अपन लोग ने देखो Hillers Model लिखा भी है, थिंक क्वेश्चन 18 में ही था, हाँ ये रहा एज पर Hillers Model, ठीक है। सो नाम में कोई टेंशन नहीं लेने का अपने को, तो समझने से मतलब है। क्या आपको ये समझ में आया? सर आ तो गया, बट सर इसको सॉल्व कैसे करना है? मेरे पास एक क्वेश्चन है, आपको चाहिए तो वो क्वेश्चन मैं करवा देता हूँ, ऑप्टिमाइज है। चलो फटाफट अपन लोग उसको समझ लेते हैं so that we are all on the right track. अब basically in short, in short, in short अगर मेरे को Hillers Model कैलकुलेट के हिसाब से कैलकुलेट करना है तो मैं कर सकता हूं, क्या कर सकता हूं सर? सबसे पहले Variance का, सबसे पहले वैसे भी अपन लोग Variance निकालते हैं, तो अगर मेरे को इधर Variance का Present वैल्यू कैलकुलेट करना है तो बेटा मैं कैसे करूंगा? मैं बोलूंगा क्या, Standard Deviation बराबर है उसका square upon one plus discounting factor one into two. ठीक है सर, समझ गए, एकदम समझ गए sir. Continuing, Standard Deviation टू का square upon one plus discounting factor, but इस बार टू इंटू टू। समझ रहे हैं ना आप लोग कौन सा वाला टू आ रहा है यहाँ पे? Plus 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 Standard Deviation three का उसका square upon one plus discounting factor बराबर है, थर्ड ईयर है इंटू टू। हे गच्चा एवरीबॉडी, फोर हुआ तो फोर इंटू टू। अब अगर मेरे को, मेरे को कोई बोलता है कि चलो Standard Deviation का Present वैल्यू निकालो, so what will it be? ये जो मैंने कैलकुलेट किया है तो Standard Deviation का Present वैल्यू ये जो ऊपर मैंने कैलकुलेट किया है उसी का तो स्क्वायर रूट बनेगा मेरा Standard Deviation यार। सो, यहां पे मेरा आ जाएगा Standard Deviation वन का स्क्वायर। बस एक लास्ट परमिशन आप लोग से मांग रहा हूं, इधर Standard Deviation वन के स्क्वायर के जगह पे मैं लिख सकता हूं Variance of one upon one plus discounting factor one into two plus Variance of two. भाई Standard Deviation ऑफ टू का स्क्वायर मतलब Variance ऑफ टू ही हुआ ना यार public. One plus discounting factor two into two plus variance of three upon one plus discounting factor three into two, three into two, ये आ जाएगा थ्री इंटू टू। हे समझ गए। सो ये देखो इधर, ये भी काम आ गया और ये भी हो गया। This is my final final answer for the Hillers model. तो कभी आपको भूल से कोई कि Standard Deviation का Present Value निकालो, आप क्या करोगे? फर्स्ट का variance upon one plus discounting factor raise to one into two, दूसरे का Variance, तीसरे का variance, and that's how you will calculate. आ जाओ एक क्वेश्चन के ऊपर जो ऑप्टिमाइज में है, आपको मिल जाएगा आपका, आई थिंक आपके मॉड्यूल में भी आपको देखना है, आप लोग देख सकते हो। ये रहा question five of your module, Standard Deviation of the Present Value. यही सेम क्वेश्चन अब मैं ओपन कर रहा हूं आ, मेरे ऑप्टिमाइज में। बेटा आ जाओ, मैं ओपन कर रहा हूं मेरे ऑप्टिमाइज में। ये रहा, ये देखो, ये रहा वो क्वेश्चन, टिपिकल क्वेश्चन है, बस इसमें वो लोग ने बोला है calculate the Standard Deviation of the Present Value. ध्यान रखने का, Standard Deviation of Present Value, कभी भी Standard Deviation is always derive from the correct variance. So अपने को जब बोलेगा कोई कि भाई Standard Deviation of Present Value calculate करो, तो अपने को क्या करने का, रूट ले लेने का। फिर अपन लोग क्या करते हैं, Variance करते हैं, पहले का Variance बट बस divide by one plus discounting factor one into two. Sir फिर क्या करेंगे सर, ऐड करेंगे, क्या ऐड करेंगे सर, Variance दूसरे का upon sir one plus discounting factor sir two into two, बस। तो इन शॉर्ट अब मेरे को अगर ये देखो एंड में क्या है मेरे को बाबूजी, मेन क्या है मेरे लिए, Standard Deviation of Present Value find करना है। वो मैं कैसे कैलकुलेट करूंगा बेटा, हेलो बेटा, वो मैं कैसे कैलकुलेट करूंगा, मैं पहले Variance कैलकुलेट कर लूंगा। सो देखो क्वेश्चन में मैं पहले Variance कैलकुलेट करूंगा, ये रहा मेरा वो क्वेश्चन। इसमें क्या मेरे को Variance कैलकुलेट करने को आता है, आता है। देखो ना अभी आप लोगों को, तुम लोगों को मैंने Variance कैलकुलेट करने को सिखाया था, x minus x bar square into probability. So ये देखो x minus x bar square into probability plus दूसरा x minus x bar square into probability. ये करते करते कैन I से ये जो 185.25 है, हेलो कैन I से ये 185.25 ये मेरा Variance 1 हो गया।
ये मेरा इधर 95.25 मेरा Variance 2 हो गया, 35.25 मेरा Variance 3 हो गया। तो यहाँ पे देखो मेरा, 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 मेरा कॉन्सेप्ट क्या बोलता है, Variance 1, तो मैंने इधर लिख लिया मेरा Variance 1। Variance 1 कितना था, 185.25। Everybody with your permission guys, with your permission 185.25 Variance 1 आया मेरा। उसका रूट निकाल दिया तो Standard Deviation, खाली स्टैंडर्ड लोन Standard Deviation होगा। तो अब Variance तो मेरा 185.25 है, उसको मेरे को Present Value पे लेकर आना है। जब Hillers Model में यूज करता हूं तो मैं क्या करता हूं, 1 प्लस डिस्काउंटिंग फैक्टर, बराबर। क्वेश्चन का डिस्काउंटिंग फैक्टर देखो क्या है बेटा, क्वेश्चन का डिस्काउंटिंग फैक्टर देखो क्या है, it is, it is 10%। सो यहां पे अपन लोग क्या कर लेंगे बेटा, 1 प्लस डिस्काउंटिंग फैक्टर मैं ले लूंगा 0.1, बराबर है। एंड, एंड याद रखना 1 into 2 plus Variance of second part. बेटा Variance ऑफ सेकेंड पार्ट क्या है, क्या क्वेश्चन में दिया हुआ है, दिया हुआ है, दिया हुआ है, मतलब अपन लोग ने फाइंड आउट कर लिया है। Variance ऑफ सेकेंड पार्ट अपन लोग ने फाइंड आउट कर लिया है सर 95.25। हम इधर आ जाएंगे सीधा, हम लिख लेंगे 95.25 बराबर है डिवाइड बाय बस 1 प्लस 0.1, 2 इंटू 2 4 हो जाएगा, और तीसरे वाले में 1.1 रेस टू 6 हो जाएगा। इसका भी मेरे पास है 35.25, वो मैंने ले लिया 35.25, 35.25। हे समझ गए। सो, इसी के साथ होता है मेरा ये पॉइंट बी कंप्लीट। अब आप जब आप नेक्स्ट पेज करोगे, so here it is 185.25, Variance पहले का डिवाइड बाय उसको Present Value पे ले आओ, दूसरे का उसको Present Value पे ले आओ, Q4, Q6, Q2, ये मैंने आप लोग को इधर लॉजिकली समझा दिया है। बस अब आपको ये फॉर्मूला याद रखना है and you will be able to solve this question as well. तो कैसा लगा यार, कमेंट चाहिए तुम्हारे, लाइक्स चाहिए तुम्हारे कि यस अच्छा लग रहा है sir, and that is what is the ultimate motivation. अब यही सेम सोल्यूशन आपको, आ, आ, मॉड्यूल में मिल जाएगा and you will be able to solve it. आप लोगों के लिए जो मेहनत करके ये चीज बनाई है ना बेटा, इसका प्लीज यूज करना। कोई भी क्वेश्चन देख लो, you will be able to do it. Optimal replacement आता है सर, रिप्लेसमेंट आता है, machine replacement, uh, choosing between the machines, probability है, यूटिलिटी वैल्यू देखोगे एकदम सिंपल है, Decision Tree है, NPV calculation, evaluation based on NPV and inflation, right? NPV, RADR, sensitivity, sensitivity analysis, best worst case. So any question now you pick up, you will be able to do it. और अगर कहीं पे अटक रहे हो या कोई प्रॉब्लम आ रहा है, मैं आपको और एक सोल्यूशन बताता हूँ। कमेंट में आपको खाली डालना है, सर प्लीज ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करवा दो, यूट्यूब पे मैं उसका भी क्वेश्चन सॉल्व करवा दूंगा। तो अगर ऐसा कुछ क्वेश्चन है तो पब्लिक डिमांड पे जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन कमेंट पे आया उसको मैं सॉल्व भी करवा दूंगा। I have no issues at all. Yes, you can share it with all your friends as well जिनको इसका एक क्विक रिवीजन चाहिए। तो मैंने क्या करवा दिया, पूरा चैप्टर का रिवीजन करवा दिया है, right? And that too guys within two hours के अंदर, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में प्रॉमिस किया था। और याद रखना ये रिवीजन टू आवर्स के अंदर ही रखने का यही इंटेंशन है कि एग्जाम टाइम तक आप लोग एटलीस्ट दो तीन बार रिवाइज कर लो, सारे कॉन्सेप्ट्स आप लोगों को, uh, uh, you know clear हो जाए। And anything else, as I have always told you, comment box is all open for you. आप लोगों को कुछ चाहिए, let me know. Do join the Telegram channel and, uh, yes, मजा आ रहा है आप लोग के साथ ये सब चीजें करने में। कुछ सजेशंस है कि सर प्रैक्टिकल का भी ऐसे ही क्विक फायर एकदम एक एक दो दो घंटे में करवा दो, सो डेफिनेटली एक्सेप्टेड। डिपेंड्स, आप कमेंट कीजिए, आपको भी अगर रिक्वायरमेंट लग रहा है then definitely I will work out a schedule relating to that. Okay guys, मजा आ गया करने में and, uh, hope the studies are going in great guns. ठीक है, uh, let's do it, attitude रखो, पॉजिटिव एटीट्यूड रखो and, and you will be able to crack it. चलो, time for me to say hasta la vista. मजा आया ये, uh, सेशन कंडक्ट करने में आप लोगों के साथ। And, uh, as I said, anything else let me know, and please इसको दो तीन बार रिवाइज कर लेना, सब चीजें आप लोग के पास है ही, नोट्स वोट्स telegram channel से सब आपको मिल ही जाएगा। Magic book ले ही लेना अगर नहीं लिया है तो। And, uh, bye bye, thank you, hasta la vista, keep smiling and keep rocking. भाई स्माइल करते रहो, टेंशन लेने से कौन सा टेंशन दूर हो जाएगा, स्माइल करने से एटलीस्ट टेंशन कम तो हो जाएगा, है कि नहीं? Bye bye.